नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel maths by Roshan Mishra में। मैं हूं मैथ्स फैकल्टी ROSHAN MISHRA। जैसा कि आप सबको पता है, बीपीएससी बिहार शिक्षक भर्ती 2023 के लिए ये हम लोग मैथमेटिक्स का क्लास कर रहे हैं, जिसमें से पहला पार्ट आपका number system का हो गया। number system एक बड़ा टॉपिक है, जिसमें ये आपका दूसरा पार्ट आज का क्लास है। तो दो से ढाई घंटे का ये वीडियो होगा और कंप्लीट आपका number system का रिवीजन हो जाएगा। अंतिम समय में रिवीजन के लिए ये जो आपको मैथमेटिक्स का वीडियो मिलेगा वो बेहतरीन होगा। प्रैक्टिस के साथ साथ सारा कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो शुरू से अंत तक वीडियो को जरूर देखें। जो भी बच्चे पहले पार्ट को मिस किए हैं, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो पहला पार्ट भी आपको मिल जाएगा। और इसका हमने एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना दिया है, जिससे कि आपको खोजने में कोई परेशानी ना हो। हर एक चैप्टर का कॉन्सेप्ट के साथ साथ प्रैक्टिस करवा देंगे। एक एक चैप्टर, अभी number system में तो दो पार्ट हो गया, लेकिन इसके बाद जो भी आपका चैप्टर आएगा उसका एक एक चैप्टर आपको पूरा का पूरा कंप्लीट वीडियो मिल जाएगा। अगले चार पांच दिनों में ये आपका कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा। तो आप रिवीजन के दृष्टिकोण से इसे आप स्पीड में भी देख सकते हैं, या जो मीडियम में चलना चाहते हैं वो मीडियम में भी इसको देख सकते हैं। ठीक है, चलिए बिना समय गवाए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो भी बच्चे नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि हमारा जो भी वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दूसरा चीज, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर करें, साथ ही कमेंट में हमें बताएं कि क्या अच्छा लगा, और कुछ अगर सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से हमें सुझाव भी दे सकते हैं। चलिए तो क्लास को करते हैं हम लोग स्टार्ट। सबसे पहले देखो, आज का जो क्लास होगा वो होगा डिविजिबिलिटी का। आज का जो मैं क्लास करने वाला हूं, मैं आपको समझाने वाला हूं रूल ऑफ डिविजिबिलिटी। तो बहुत हाई लेवल पे तो नहीं जाना है, बट हम लोग रूल ऑफ डिविजिबिलिटी देखते हैं। रूल ऑफ डिविजिबिलिटी से भी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। यहां पर सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे। रूल ऑफ डिविजिबिलिटी, विभाज्यता के नियम, विभाज्यता के नियम। अब विभाज्यता के नियम से आपको लगातार क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये बात आप कंफर्म रहो। विभाज्यता के नियम से आपका क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो मैं सिर्फ और सिर्फ आपको फोकस करूंगा, बहुत ज्यादा बेसिक या डीप में जाने का मैं कोशिश नहीं करूंगा, जैसा कि मैं एसएससी, रेलवे और बैंक वालों को पढ़ाता हूं। बस आप ऊपर से ही देखेंगे। सबसे पहले आप देखो दो से, दो से वह सारी संख्या कट जाएगी जिसका यूनिट डिजिट दो, यूनिट डिजिट पे क्या सब रहेगा, यूनिट डिजिट का मतलब क्या हो जाएगा, इकाई स्थान के अंक। इकाई अंक जिसका दो से, दो से वह सारी संख्या कट जाएगी जिसका इकाई अंक या तो जीरो रहे, या तो टू रहे, या तो फोर रहे, या तो सिक्स रहे, या तो आठ, एट रहे। कहने का मतलब है कि यूनिट डिजिट पे जो भी डिजिट आपको नजर आएगा, अगर वो दो से कट गया तो वह पूरी संख्या भी दो से कट जाएगी। एग्जाम्पल में अगर आप लेना चाहते हो तो ये देखो हमारे पास लिखा हुआ दो चार पांच सात नौ और यहाँ पर लिखा हुआ चार। हमने कहा क्या, क्या ये दो से कटेगी? बोलोगे हाँ सर बिल्कुल कटेगी। और जो संख्या दो से कट जाती है वह संख्या इवन नंबर भी कहलाती है। ये बात भी हमने आपको पिछले क्लास में समझाया था, ठीक है।
बहुत ही सिंपल सा तरीका है। दो के बाद देख लो यहाँ पर चार से, चार से डिविजिबिलिटी का रूल कैसे करते हैं। चार से डिविजिबिलिटी का रूल, अगर कोई भी संख्या आपके पास दिया हुआ है, अगर कोई भी संख्या आपके पास दिया हुआ है जिसका अंतिम दो डिजिट, अंतिम दो डिजिट, अंतिम दो डिजिट चार से कट जाए। जैसे हमारे पास एक संख्या पचहत्तर सौ अड़तालीस दिया हुआ, अंतिम दो डिजिट हमारे पास क्या है, फोर्टी एट है। अड़तालीस क्या चार से कट रहा है क्या? बोलोगे हाँ सर अड़तालीस तो चार से कट रहा है। इसका मतलब है कि पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, चार से कट जाएगी। या नहीं तो अगर हमारे पास कुछ भी संख्या दे रहे दिया रहे और अंतिम में दो जीरो आ जाए तो भी यह संख्या जीरो सभी संख्याओं से कट जाती है। इसका मतलब है कि चार से अंतिम दो डिजिट पे जो ये हमारे पास जीरो दिया हुआ है ये कट जाएगी और ये पूरी की पूरी संख्या भी यहां से पता चल जाएगा कि कट जाएगी। बात आ रहा समझ में? एक और मैं आपको यहां पर एग्जाम्पल लेकर के समझाता हूं, ध्यान से देखना सभी बच्चे। अगर यहां पर हमारे पास दिया हुआ तेरह हजार सात सौ चार, तो अंतिम दो डिजिट पे हमारे पास क्या है, जीरो चार, जीरो चार क्या चार से कट जा रही है? बोलोगे हाँ सर ये तो चार से कट जा रही है, तो पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, चार से कट जाएगी। ठीक है, आठ से डिविजिबिलिटी का रूल हम लोग देख लेते हैं। आठ से डिविजिबिलिटी का रूल हम लोग देख लेते हैं। आठ से डिविजिबिलिटी के रूल में हमें क्या करना पड़ेगा, हमें चेक करना पड़ेगा अंतिम तीन डिजिट। कितना डिजिट चेक करना पड़ेगा? बोलोगे सर अंतिम तीन डिजिट चेक करना पड़ेगा। कोई भी संख्या हमारे पास दिया हुआ है, जैसे हमारे पास मान के चलो कि ये दिया हुआ छिहत्तर हजार चार सौ या छिहत्तर सौ अड़तालीस दिया हुआ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अंतिम तीन तीन अंक उठाना है 648 और चेक करना है क्या 648 आठ से कट जा रही है। बोलोगे हाँ सर कट जा रही है, तो पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, आठ से कट जाएगी। हालांकि आठ से डिविजिबिलिटी का एक और रूल है, लेकिन उस रूल पे हम ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि अभी आपके पास समय उपलब्ध नहीं है। या नहीं तो क्या करोगे, अंतिम में अगर तीन जीरो दिया हुआ है, अंतिम में कितना जीरो दिया हुआ रहे, तीन जीरो दिया हुआ रहे, तो भी यह संख्या क्या हो जाएगी, पूरी की पूरी संख्या आठ से कट जाएगी। एक और मैं एग्जाम्पल लेकर के आपको समझा देता हूं। जैसे हमारे पास लिखा हुआ है उन्नीस हजार छह सौ बहत्तर, ठीक है, तो उन्नीस हजार छह सौ बहत्तर अगर हमारे पास दिया हुआ है तो अंतिम तीन डिजिट पे आप क्या करोगे, आठ से डिवाइड करोगे। आठ से डिवाइड करोगे तो ये देखो आठ अटे चौसठ बच गया, तीन आठ चौका बत्तीस कट गया, इसका मतलब ये पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, आठ से कट जाएगी। इसी तरह से सोलह से भी, सोलह वाले में क्या करोगे, जब हमने क्या देखा कि दो वाले में हमें सिर्फ और सिर्फ एक डिजिट चेक किया, चार वाले में हमने अंतिम दो डिजिट चेक किया, आठ वाले में हमने अंतिम तीन डिजिट चेक किया, तो सोलह वाले में क्या हो जाएगा, अंतिम चार डिजिट चेक करोगे। जैसे हमारे पास लिखा हुआ है पंद्रह हजार या एक लाख छप्पन हजार, एक लाख छप्पन हजार चार सौ चार सौ बत्तीस, ये देखो लिखा हुआ है। अंतिम चार डिजिट यहाँ पर क्या है, चौसठ और बत्तीस, क्या सोलह से कट जा रही है? बोलोगे हाँ सर सोलह से कट जा रही है। इसका मतलब है कि पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, सोलह से कट जाएगी। या नहीं तो अंतिम में चार डिजिट पे क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अगर अंतिम में चार डिजिट पे जीरो हो जाएगा तो भी यह संख्या सोलह से क्या हो जाएगी, कट जाएगी। उम्मीद करते हैं कि बिल्कुल सही तरीके से सही ढंग से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या दिया हुआ, तीन से, कि कोई भी संख्या तीन से कैसे कट जाएगी, कैसे पता करेंगे। जैसे हमारे पास कोई भी संख्या लिखा हुआ एक चार दो दो, चौदह सौ बाईस है। हम, हमें पता करना है कि यह तीन से कटती है या नहीं कटती है। तो हमें क्या करना चाहिए, इसके अंकों के योगफल को चेक करना चाहिए, ये कट रहा है या नहीं कट रहा है। जैसे अंकों का योगफल हमारे पास क्या है, एक प्लस चार प्लस दो प्लस दो, तो चार प्लस दो मिलकर के छह, छह दो आठ, आठ प्लस एक मिलकर के इसके अंकों का योगफल क्या आ गया है, नौ आ गया है। क्या अंकों का योगफल तीन से कट जा रहा है क्या? बोलोगे हाँ सर ये तो तीन से कट जा रहा है, और तीन से अगर ये कट जा रहा है तो इसका मतलब है कि ये पूरी संख्या भी तीन से क्या हो जाएगी, कट जाएगी। लेकिन आपको पूरा ऐसे जोड़ना नहीं है। जैसे मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल दे करके ये जो चौदह सौ बाईस ही लिखा हुआ है इसी पर मैं आपको समझाता हूं। देखो यहाँ से क्या दो प्लस एक मिलके तीन कट गया क्या? कट गया। चार प्लस दो मिलकर के छह कट गया क्या? कट गया। तो पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, कट जाएगी। रेंडमली मैं कोई भी संख्या लेता हूं, जैसे पांच छह चार तीन एक दो पांच एक। अभी हमारे पास इसे चेक करना है कि क्या ये तीन से कट रही है या नहीं कट रही है। तो हम क्या करेंगे, देखो छह कट गया तीन से, तीन कट गया तीन से, चार प्लस दो मिलकर के कट गया, चार दो छह कट गया तीन से, पांच पांच दस, दस एक ग्यारह, ग्यारह एक बारह, ये भी तीन से कट गया। तो इसका मतलब क्या है, ये पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, तीन से कट जाएगी। पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी बताओ, तीन से कट जाएगी। उम्मीद करते हैं कि बातें आपके समझ में बिल्कुल सही तरीके से आ गई होगी। यहां पर देखो एक और चीज मैं आपको समझाने जा रहा हूं, नौ से डिविजिबिलिटी का रूल। नौ से डिविजिबिलिटी का रूल क्या है? नौ से डिविजिबिलिटी का रूल भी सेम है जो तीन से है। जैसे हमारे पास कोई भी संख्या दिया हुआ है एक चार चार पांच और चार, ये संख्या दिया हुआ है। इसमें भी क्या करना है आपको, इसमें भी करना है, इसके अंकों का योग चेक करना है। अंकों का योग चेक करोगे एक प्लस चार प्लस चार प्लस पांच प्लस चार, ठीक है। अब इसको जोड़ोगे तो पांच चार नौ, नौ चार तेरह, तेरह में चार जोड़ोगे सत्रह, सत्रह प्लस एक मिल करके ये हमारे पास क्या आ जाएगा अट्ठारह। क्या ये नौ से कट जा रही है क्या? बोलोगे हाँ सर ये बिल्कुल नौ से कट जा रही है। इसका मतलब है कि यह संख्या पूरी की पूरी क्या हो जाएगी, नौ से कट जाएगी। लेकिन ऐसे पूरा जोड़ के मत चेक करना, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं इस पे ध्यान देना सभी बच्चे। यहां पर क्या करोगे, ये हमारे पास चौदह हजार चार सौ चौवन है, चौदह हजार चार सौ चौवन हमारे पास लिखा हुआ, ठीक है। अब इसको काटो, देखो चार पांच नौ कट गया, चार चार आठ, आठ एक नौ, नौ कट गया, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होता है ना, ये एक बहुत बढ़िया और बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा रहा हूं। नौ वाले में एक बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है और तीन वाला भी वो कॉन्सेप्ट लागू होगा। जैसे अगर कोई भी संख्या हमारे पास लिखा हुआ तिहत्तर, तिहत्तर पे गौर करना, मैं क्या कह रहा कहना चाह रहा हूं इसको ध्यान से देखना। तिहत्तर को अगर नौ से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या बचेगा? बोलोगे सर तिहत्तर को अगर नौ से डिवाइड करोगे ना तो शेषफल एक बचेगा। सभी बच्चे को ये बात पता चल गया? बोलोगे हाँ सर। इसी तरह से अगर हमारे पास ये लिखा हुआ सात सौ पैंतीस, सात सौ पैंतीस को अगर नौ से डिवाइड करोगे तो काट के देखो इसको, नौ अठे बहत्तर, एक बच गया, पंद्रह हो गया, नौ इकाई नौ, तो शेषफल हमारे पास क्या आ गया? बोलोगे सर छह आ गया शेषफल।
अब मैं आपको समझाता हूं, एक तो हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, एक तो हम इसको क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, एक तो हम इसको क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं। दूसरा जो तरीका हमारा होगा शेषफल निकालने का, दूसरा जो तरीका होगा हमारे पास शेषफल निकालने का, तो हम सात और तीन ये दिया हुआ ना, इसको जोड़ देंगे। सात प्लस तीन मिलकर के ये हमारे पास क्या आ जाएगा, बोलोगे सर दस आ जाएगा। और दस में भी, दस में भी एक प्लस जीरो को जोड़ दो, तो एक प्लस जीरो को जोड़ दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, बोलो एक आ जाएगा। यानी सम ऑफ डिजिट हमें सिर्फ चेक कर लेना है। तो जो सम ऑफ डिजिट होगा, यानी जो अंकों का योग होगा, जो अंकों का योग होगा वही हमारा क्या हो जाएगा, शेषफल हो जाएगा। इसी तरह से यहां पर भी देख लो ध्यान से, सात में तीन को जोड़ोगे, सात तीन दस, दस पांच पंद्रह, ये दस पांच क्या आ जाएगा पंद्रह। तो सात तीन दस, दस में पांच को जोड़ोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा पंद्रह, और पंद्रह में भी एक प्लस पांच कर दोगे, एक प्लस पांच कर दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा छह। तो अभी आपने क्या देखा था, रिमाइंडर हमारे पास शेषफल क्या आया था छह, और हमने सारा को ऐड करके भी हमारे पास क्या आ गया है बताओ छह। तो जो इसका अंकों का योग होगा वही हमारे पास क्या हो जाएगा बताओ, इसका शेषफल भी हो जाएगा। इस चीज को ख्याल रखना और इसका हम यूज करेंगे आगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये हमारे पास नौ से हो चुका है। अब ग्यारह से डिविजिबिलिटी का रूल हम लोग देखते हैं। अब ग्यारह से डिविजिबिलिटी का रूल देखते हैं हम लोग। ग्यारह से डिविजिबिलिटी का रूल देखने से पहले चलो पांच से देख लेते हैं। पांच से पच्चीस से और एक सौ पच्चीस से देख लेते हैं। पांच से पच्चीस से और एक सौ पच्चीस से, ठीक है, ध्यान से देखना सभी बच्चे। पांच से सबसे पहले मैं यहां पर लिखता हूं पांच से, फिर नीचे लिखूंगा पच्चीस से, फिर एक सौ पच्चीस से। कोई भी संख्या पांच से कैसे कट जाती है? अगर हमारे पास लिखा हुआ है चार सौ पंचानवे, तो इसका यूनिट डिजिट क्या है पांच। अगर ये यूनिट डिजिट पांच से कट, कट जाएगा, जो दो, दो का रूल है ना, वही रूल किसका है, पांच का भी है। अगर दो का, अगर यूनिट डिजिट पांच से कट गया तो इसका मतलब है कि पूरी संख्या भी पांच से कट जाएगी, या नहीं तो यूनिट डिजिट पे हमारे पास क्या आएगा जीरो। हमने जीरो के बारे में क्या बताया है, जीरो दुनिया के हर एक नंबर से कट जाती है। इसका मतलब है कि पांच से ये जीरो भी कट जाएगी, और जीरो अगर कट जाएगी तो इसका मतलब है कि इसका इस, ये पूरी की पूरी संख्या भी कट जाएगी। इसी को एक रूल बना देते हैं और हम लोग बोलते हैं कि अगर इकाई स्थान के अंक, अगर इकाई स्थान का अंक पर, अगर इकाई स्थान के अंक पर या तो जीरो रहे या तो पांच रहे, तो वह पूरी की पूरी संख्या क्या हो जाएगी, पांच से कट जाएगी। बात आया समझ में? इसी तरह से अगर हम लोग पच्चीस से देखेंगे, पच्चीस से, पच्चीस वाले में क्या करना है, हमें अंतिम दो डिजिट चेक करना है। अगर ये हमारे पास चौदह सौ पच्चीस लिखा हुआ है तो अंतिम दो डिजिट पे हमारे पास क्या है, पच्चीस है। अगर यह अंतिम दो डिजिट पे पच्चीस है और ये क्या पच्चीस से कट जा रही है, बोलोगे हाँ सर, इसका मतलब पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी, पच्चीस से कट जाएगी। और जीरो वाला में भी क्या होता है बताओ, अंतिम दो डिजिट पे क्या होना चाहिए, जीरो। अंतिम दो डिजिट पे अगर जीरो है तो यह क्या पच्चीस से कट जाएगी, बोलोगे हाँ सर पच्चीस से कट गई, इसका मतलब है कि ये संख्या क्या हो जाएगी, बिल्कुल कट जाएगी। अब देखो यहाँ पर अब होता क्या है कि दो डिजिट में, अब होता क्या है कि दो डिजिट में 25 से कटने वाली मात्र तीन संख्या है, जीरो जीरो को छोड़कर। यानी हम लोग इसको बोल सकते हैं कि इकाई स्थान के अंतिम अंतिम दो डिजिट में अंतिम दो अंक, मैं इसको क्या लिखता हूं कि अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक हमारे पास क्या सब होना चाहिए। तो बोलोगे सर अंतिम दो अंक हमारे पास या तो जीरो जीरो होना चाहिए, या तो सर अंतिम दो अंक हमारे पास पच्चीस होना चाहिए, या तो अंतिम दो अंक हमारे पास पचास होना चाहिए, या तो अंतिम दो अंक पचहत्तर होना चाहिए। वह पूरी की पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी बताओ, पच्चीस से कट जाएगी। वह पूरी की पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी बताओ, पच्चीस से कट जाएगी। सेम रूल हम यहां पर अप्लाई करते हैं एक सौ पच्चीस वाले में। सेम रूल अप्लाई करते हैं किसमें, एक सौ पच्चीस वाले में। एक सौ पच्चीस से क्या हो जाएगा, इस बार क्या चेक करोगे, अंतिम तीन डिजिट। अगर हमारे पास लिखा हुआ है पंद्रह हजार एक सौ पच्चीस, क्या पंद्रह हजार एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस अंतिम तीन डिजिट है एक सौ पच्चीस, क्या एक सौ पच्चीस से ये एक सौ पच्चीस कट रही है? बोलोगे हाँ सर कट रही है। इसका मतलब है कि पूरी की पूरी संख्या भी एक सौ पच्चीस से कट जाएगी। या जीरो वाला कंडीशन में क्या देखोगे, अंतिम तीन डिजिट पे हमारे पास क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। क्या अंतिम तीन डिजिट पे अगर हमारे पास जीरो है तो क्या ये एक सौ पच्चीस से कटेगी? हाँ सर आपने तो बताया था कि जीरो तो पूरी दुनिया में हर एक अंक से, हर एक संख्या से कट जाती है। इसका मतलब अंतिम तीन डिजिट पे जीरो जीरो है तो ये भी एक सौ पच्चीस से कट जाएगी। इसका मतलब पूरी संख्या भी एक सौ पच्चीस से क्या हो जाएगी बताओ, कट जाएगी। बोलो इसमें किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल नहीं। आप सर बोलोगे सर इसमें क्या चेक करें हम, तो इसमें अंतिम तीन डिजिट चेक करें। अब अंतिम तीन डिजिट एक सौ पच्चीस का याद रखना जो कि आपको काम आएगा, ये आपको काम आएगा परसेंटेज वगैरह में भी, परसेंटेज फ्रैक्शन कन्वर्जन में भी। अंतिम तीन अंक, अंतिम तीन अंक में हमारे पास क्या सब होना चाहिए, मैं इसको लिख देता हूं, ध्यान से देखना। अंतिम तीन अंक में हमारे पास जो होना चाहिए, मैं इसको यहां पर लिख देता हूं जिससे बात क्लियर हो जाए। यहां पर देखो अंतिम में क्या करोगे, या तो अंतिम में तीन डिजिट क्या होना चाहिए, जीरो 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 होना चाहिए, या तो एक सौ पच्चीस होना चाहिए। एक सौ पच्चीस इकाई एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का डबल क्या हो जाता है दो सौ पचास, एक सौ पच्चीस का तीन गुना क्या हो जाता है तीन सौ पचहत्तर, एक सौ पच्चीस का चार गुना क्या हो जाता है पांच सौ, एक सौ पच्चीस का छह गुना क्या हो जाता है छह सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस का सात, सात, ये, ये हमारे पास क्या हो गया छह गुना, चार गुना नहीं पांच गुना, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा सात सौ पचास छह गुना, और सात गुना क्या हो जाएगा बोलोगे सर आठ सौ पचहत्तर, आठ गुना क्या हो जाएगा तो बोलोगे सर एक हजार। देखो यहां से रिपीट होना शुरू हो गया, यहां से ये क्या होना शुरू हो गया जीरो जीरो जीरो, यहां से देखो ये रिपीट होना शुरू हो गया। बात आया समझ में? फिर से अगला बन जाएगा, अगला देखोगे तो ये ग्यारह सौ पच्चीस हो जाएगा। बात आया समझ में? देखो ये फिर से रिपीट होना शुरू हो गया। इसका मतलब है कि अंतिम तीन डिजिट पे या तो जीरो जीरो रहे, या तो एक सौ पच्चीस रहे, या तो दो सौ पचास रहे, या तो तीन सौ पचहत्तर रहे, या तो पांच सौ रहे, या तो छह सौ पच्चीस रहे, या तो सात सौ पचास रहे, या तो आठ सौ पचहत्तर रहे, तो वह पूरी की पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी एक सौ पच्चीस से बिल्कुल बिल्कुल कट जाएगी। बोलो क्लियर है? अब हम लोग थोड़ा सा और भी आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखना। यहां पर मैं जो समझाना चाह रहा हूं डिविजिबिलिटी वाले में।
डिविजिबिलिटी वाले में हमने आपको समझा दिया दो का, तीन का, चार का, पांच का, छह का नहीं समझाया, छह का मैं समझाऊंगा आपको, सात का नहीं समझाया, सात का भी समझाऊंगा, आठ का समझा दिया, नौ का समझा दिया, दस से तो दस का मतलब हो गया अंतिम में जीरो हो जाएगा, तो दस वाले में तो कुछ बताने का जरूरत नहीं है, है ना। अब ग्यारह से पहले हम लोग समझ लेते हैं, फिर उसके बाद समझेंगे बाद में। यहाँ पर पहले देखो ग्यारह से कोई भी संख्या कैसे कट जाएगी। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ग्यारह से डिविजिबिलिटी का रूल बताइए, तो मैं आपको समझा देता हूं। देखो ये ग्यारह से कैसे कट जाएगी, ग्यारह से ये कट जाएगी। इसका देखो, इसका क्या करना है, पहला अंक लेना है और इसके बाद अल्टरनेट देखो एक अंक को छोड़ करके अगला अंक लेना है और इस दोनों का योगफल लिखना है। तो तीन में एक को जोड़ोगे तो ये योगफल क्या आ जाएगा बताओ, चार आ जाएगा। इसी तरह से इसके अलावा अब यहाँ पर दूसरा अंक लेना है और इसका अल्टरनेट फिर चौथा अंक लेना है और इस दोनों का योगफल चेक करो। इस दोनों का योगफल हमारे पास क्या आ जाएगा, एक प्लस तीन, यानी ये भी क्या आ गया है चार। मतलब अल्टरनेट डिजिट का अंक का योगफल का अगर अंतर देखोगे तो अंतर अगर हमारे पास जीरो आ गया या ग्यारह आ गया या ग्यारह से कटने वाली कोई संख्या आ गई, तो इसका मतलब है कि पूरी की पूरी संख्या भी क्या हो जाएगी बताओ, कट जाएगी। ठीक है, एक और हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर के दिखाते हैं। जैसे हमारे पास लिखा हुआ दो जीरो दो जीरो देखो ये संख्या लिखा हुआ है। हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर तीन को ऐड करेंगे पांच में, तीन पांच आठ, आठ दो दस, और दस में क्या जोड़ोगे, दो जोड़ोगे, तो ये हमारे पास क्या आ गया है, बारह आ गया। ठीक है, अब इसके अलावा इस एक को जोड़ेंगे जीरो में, फिर जीरो में, तो एक प्लस जीरो प्लस जीरो मिलकर के ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, एक आ जाएगा। अब देखो बारह और एक का अंतर क्या हमारे पास ग्यारह आया क्या? अगर ये ग्यारह आ गया है तो हम समझ जाएंगे कि ये ग्यारह से भी बिल्कुल बिल्कुल ये कट जाएगी। ठीक है, ग्यारह से आपको समझ में आ गया? सभी बच्चे ध्यान से बताओ, क्या ग्यारह से आपको समझ में आ गया क्या? ठीक है, अब यहां पर देखो ग्यारह के बाद मैं आपको जो समझाने वाला हूं वो समझे समझाने वाला हूं एक सौ एक से। अब इस चार पॉइंट को पहले याद कर लो, इस चार पॉइंट को यहां पर याद कर लो सभी बच्चे। अगर कोई भी दो डिजिट का संख्या दो बार रिपीट करके लिखा गया है, अगर कोई भी दो डिजिट का संख्या दो बार रिपीट करके लिखा गया है तो यह संख्या एक सौ एक से अवश्य कटेगी। किससे कट जाएगी? यह संख्या एक सौ एक से अवश्य कट जाएगी। हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर के आपको समझाते हैं, हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेकर के आपको समझाते हैं। जैसे ये हमारे पास एग्जाम्पल में दिया हुआ उनतीस सौ उनतीस, उनतीस सौ उनतीस के बारे में अगर आपसे पूछ दे कि उनतीस सौ उनतीस किससे, निम्नलिखित में से किससे कटेगी, दे दिया एक सौ एक, फिर दे दिया ग्यारह, फिर दे दिया कुछ और, फिर दे दिया कुछ और, तो हम क्या देखेंगे, जैसे ही हमने देखा कि दो डिजिट की संख्या दो बार रिपीट करके लिखी गई, ये पक्का है कि एक सौ एक से अवश्य कट जाएगी। ठीक है, क्या बात आया समझ में?
उसके बाद ध्यान से समझना, उसके बाद ध्यान से समझना। अगर तीन डिजिट की कोई संख्या है, तीन डिजिट की कोई संख्या है और ये दो बार रिपीट करके लिखी गई है, कितना बार रिपीट करके लिखी गई है, तो दो बार रिपीट करके लिखी गई, तो यह 1001 से अवश्य कट जाएगी। ये किससे कट जाएगी, 1001 से अवश्य कट जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम लोग यहाँ पर ले लें, कोई भी संख्या ले लो, जैसे हमारे पास आ जाता है 200 लिखा हुआ संतानवे, दो सौ संतानवे और फिर लिखा हुआ है दो सौ संतानवे, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर देखो तीन डिजिट की संख्या दो बार रिपीट करके लिखी गई, क्या ये 1001 से अवश्य कटेगी? बोलोगे हाँ सर, यह संख्या 1001 से अवश्य कटेगी। अब 1001 के बारे में मैं आपको समझा दूं, 1001 बना किससे किससे है, तो 1001 जो बना है, 1001 जो बना है वो बना है सात गुना ग्यारह गुना तेरह से। अगर कोई भी संख्या 1001 से कट जा रही है तो इसका मतलब यह संख्या 7 से भी कटेगी, 11 से भी कटेगी, 13 से भी कटेगी। जो संख्या 1001 से कटेगी, याद कर लो, जो संख्या 1001 से कटेगी वह संख्या 7 से भी कटेगी, 11 से भी कटेगी, 13 से भी कटेगी। अब 11 सते 77 से भी कटेगी, बात आ रहा समझ में। 13 सते 13 को 7 से मल्टीप्लाई करो, 13 सते 91 से भी कटेगी, ठीक है। 13 को 11 से गुना करोगे 143, 143 से भी कटेगी। तो बहुत सारा चीज है, लेकिन मेन चीज इसको याद रखना, 1001 को याद रखना, 7, 11 और 13, ठीक है। बात आया समझ में। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, ध्यान से समझना मेरी बातों को। तीसरा पॉइंट हमारे पास क्या है, तीसरा पॉइंट है अगर दो डिजिट की कोई संख्या तीन बार रिपीट करके लिखी गई है, कितना बार रिपीट करके लिखी गई है, तीन बार रिपीट करके लिखी गई है, तो यह संख्या 10,101 से अवश्य कट जाएगी, 10,101 से अवश्य कट जाएगी। जैसे हमारे पास एक एग्जाम्पल ले लो, एक एग्जाम्पल ले लो, मैं यहां पर लिखता हूं, जैसे हमारे पास लिखा हुआ 27, फिर लिखा हुआ 27 और फिर लिखा हुआ 27, तो दो डिजिट की संख्या है, ये कितना बार रिपीट करके लिखी गई है, बोलोगे सर तीन बार रिपीट करके लिखी गई है। इसका मतलब यह संख्या 10,101 से अवश्य कटेगी। और जब 10,101 से अवश्य कटेगी तो मैं आपको यहां पर समझाना चाहता हूं कि 10,101 जो है वो बना किससे किससे है, तो बोलोगे सर ये जो बना है ये बना है सैंतीस, ये बना है हमारे पास, इसको कर दो या तो ऐसे कर दो, डायरेक्ट लिख दो इसको, इसको लिख दो ऐसे, इक्यानवे गुना एक सौ ग्यारह से बनी है। ये किससे बनी है, इक्यानवे को जब 111 से गुना करोगे तो ये 10,101 आएगा। इक्यानवे किससे किससे बना है, बोलोगे सर सात गुना तेरह होता है इक्यानवे, तेरह सत्ते इक्यानवे। और 111 किससे किससे बना है, तो बोलोगे सर तीन को अगर सैंतीस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, 111 आ जाता है। इसका मतलब है कि जो भी संख्या 10,101 से कटेगी वह संख्या इक्यानवे से भी कटेगी, 1111 से भी कटेगी, 111 से भी कटेगी, 7 से भी कटेगी, 13 से भी कटेगी, 3 से भी कटेगी, 37 से भी कटेगी, तेरह तिया उनचालीस से भी कटेगी, सात तिया इक्कीस से भी कटेगी। बात आया समझ में?
ठीक है। अब देखो यहां पर नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं और ये चौथा पॉइंट होगा, ये हमारे पास क्या होगा, चौथा पॉइंट होगा, ध्यान से समझना। अगर कोई भी एक डिजिट की संख्या छह बार रिपीट करके लिखी जाए, कितना बार रिपीट करके लिखी जाए, छह बार रिपीट करके लिखी जाए, कितना बार रिपीट करके लिखी जाए, छह बार रिपीट करके लिखी जाए, तो इस कंडीशन में अगर आप एक बात गौर से देखोगे, एक बात अगर सभी बच्चे गौर से देखोगे तो यहां पर देखो ये क्या दूसरे कंडीशन को फुलफिल कर रहा है, क्या बोलोगे हाँ सर दूसरे कंडीशन को ये फुलफिल कर रहा है, दूसरे कंडीशन को ये फुलफिल कर रहा है। तीन डिजिट की संख्या दो बार रिपीट करके लिखी गई है, भले ही ये एक डिजिट की संख्या छह बार रिपीट करके लिखी गई, लेकिन यह दूसरे कंडीशन को भी फुलफिल कर रही है। बात आया समझ में? और इसी तरह से यह तीसरे कंडीशन को भी फुलफिल कर रही है, दो डिजिट की संख्या तीन बार रिपीट करके, दो डिजिट की संख्या तीन बार रिपीट करके, यह तीसरे कंडीशन को भी फुलफिल कर रही है। इसका मतलब हम लोग इसको कह सकते हैं यह संख्या किससे किससे कटेगी, तीसरे दूसरे कंडीशन को अगर फुलफिल कर रही है तो एक हजार एक से भी कटेगी एंड दस हजार एक सौ एक से भी कटेगी। बात आया समझ में? अब जब जो जो संख्या एक हजार एक से कट रही है वह संख्या सात से भी कटेगी, ग्यारह से भी कटेगी और वह संख्या तेरह से भी कट जाएगी। जो संख्या दस हजार एक सौ एक से कट रही है इसका मतलब वह सात से भी कटेगी, तेरह से भी कटेगी, तीन से भी कटेगी और सैंतीस से भी कट जाएगी। क्या मेरी बात आया समझ में? मेरी बात आ गई आप सब सभी बच्चों को समझ में? बोलो, इतना बात क्लियर हो गया है डिविजिबिलिटी का रूल, और साथ साथ ये रिमाइंडर थ्योरम शेषफल प्रमेय में भी ये चीज आपको काम आने वाला होगा। बात आया समझ में? फिर सुनो, फिर उसके बाद जो हमने आपको समझाया, हमने आपको अभी तक नहीं समझाया, हमने आपको अभी तक ये नहीं समझाया कि कोई भी संख्या छह से कैसे कटेगी। तो कोई भी संख्या छह से ऐसे कटेगी कि दो को तीन से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो यह संख्या छह से भी कट जाती है। इसका मतलब जो संख्या दो से भी कटे और जो संख्या तीन से भी कटे, जो संख्या दो से भी कटे और जो संख्या तीन से भी कटे, वह संख्या क्या हो जाएगी बताओ, छह से भी कट जाएगी। इसी तरह से यहां पर अगर किसी संख्या बारह से कोई संख्या कट रही है या नहीं कट रही है तो कैसे पता करेंगे, बारह बराबर होता है चार गुना तीन, तो जो संख्या चार से भी कटे जो संख्या तीन से भी कटे, तो जो चार और तीन दोनों से कटे वह संख्या बारह से भी कट जाएगी। बात आया समझ में? इसी तरह से अगर हम यहाँ पर बहत्तर लिखते हैं, बहत्तर, अगर बहत्तर लिखते हैं तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, आठ गुना नौ हो जाता है। जो संख्या आठ से भी कटे नौ से भी कटे वह संख्या क्या हो जाएगी बताओ, बहत्तर से भी कट जाएगी। ठीक है, सात से सात वाला जो रूल है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रूल है नहीं, ठीक है, और उससे ज्यादातर क्वेश्चन पूछता नहीं है। अगर पूछता भी है, पूछता तो है क्वेश्चन, लेकिन आप लोग में इसमें क्वेश्चन बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाएगा, सात वाले का बहुत ज्यादा यूज नहीं होगा। आप क्या करोगे, सात से डायरेक्ट लगा करके चेक ही कर लोगे। ठीक है, चलिए इतना बात अगर आपको आ गया है समझ में, इतना बात अगर आपको आ गया है समझ में, उम्मीद करते हैं कि हमने जो समझाया डिविजिबिलिटी में वो बिल्कुल आपको आ गया होगा समझ में, बिल्कुल आपको आ गया होगा समझ में। अब आते हैं हम लोग कुछ क्वेश्चन को देखते हैं। ठीक है।
चलो पहले तो यहां पर देखो ये आसान सा क्वेश्चन है, दो सौ दो सौ पंचानवे और पांच सौ तक ऐसी कितनी संख्या है जो तीन और पांच दोनों से पूर्णतः विभाज्य है। ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है जो तीन और पांच दोनों से पूर्णतः विभाज्य है। एक तो ऐसे भी पूछा जा सकता है यहां पर देखो, और एक ऐसा भी पूछा जा सकता है जो तीन या पांच दोनों से विभाज्य है। तो दोनों ही क्वेश्चन को हम यहां पर क्या करते हैं, आपको क्लियर कॉन्सेप्ट दे देते हैं। ध्यान से देखो, सबसे पहला काम क्या करोगे, ये जो हमारे पास दो सौ पंचानवे तक बोला है, तक बोला है, तो तक में हमने कल बताया था आपको, अगर याद हो, तक में हमने जो आपको बताया था बड़ा संख्या को लिखना है, बड़ा संख्या को लिखना है और दो सौ पंचानवे को लिख करके जो छोटा संख्या है हमारे पास उसमें से एक कम कर देना है। तो दो सौ पंचानवे में से एक कम कर दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, दो सौ चौरानवे। अब देखो तीन और पांच दोनों से विभाज्य होने का मतलब ये हो जाता है कि तीन और पांच, तीन और पांच दोनों से विभाज्य होने का क्या मतलब हो जाता है, यह संख्या पंद्रह से विभाज्य हो जाएगी। बोलो यही मतलब हो जाता है क्या? तो आपको क्या करना है, पहले चेक करना है कि 500 तक 15 से कटने वाली कितनी संख्या है और दो सौ चौरानवे तक 15 से कटने वाली कितनी संख्या है। इस ये तो क्वेश्चन पूछा है दो सौ पंचानवे से, यानी दो सौ चौरानवे से ऊपर तक, तो हम दो सौ चौरानवे से दो सौ चौरानवे तक 15 से कटने वाली जो संख्या है हम इसको काटते हैं, पंद्रह इकाई पंद्रह बच गया चौदह, एक सौ चौवालीस आ गया, पंद्रह अठे एक सौ बीस, पंद्रह नमे एक सौ पैंतीस, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि पंद्रह नमे एक सौ पैंतीस, ये उन्नीस ऐसी संख्याएं हैं जो पंद्रह से कट जाएगी। और 500 तक पंद्रह से कटने वाली कितनी संख्या है, तो बोलोगे सर पंद्रह या पैंतालीस हो गया, बच गया चार, चालीस हो गया, पंद्रह दूनी तीस। पांच सौ तक कितना संख्या हो जाएगा, बोलोगे सर बत्तीस हो जाएगा। दो सौ चौरानवे तक कितना हो जाएगा, उन्नीस। अगर हम दो सौ चौरानवे से दो सौ चौरानवे तक कटने वाली संख्या जो पंद्रह से है उसको बत्तीस में से घटा डालते हैं तो इसका मतलब है कि इसके बीच वाली संख्या निकल जाएगी। तो बत्तीस में से अगर आप उन्नीस को माइनस कर दोगे, बत्तीस में से बीस माइनस करोगे बारह आएगा, उन्नीस माइनस करोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, तेरह आ जाएगा। क्या आ जाएगा बताओ, तेरह आ जाएगा। ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, तेरह आ जाएगा। यहां पर यहां पर जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर आ जाएगा बत्तीस में से पंद्रह तिया पैंतालीस, पांच बच गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, ओह एक सेकंड रुक जाओ, चौदह आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। ध्यान से देखिए यहाँ पर तैतीस हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह तिया पैंतालीस, यहाँ पर पांच बच गया, पंद्रह तिया पैंतालीस, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, तैतीस आ जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से ये हमारे पास क्या आ चुका था, उन्नीस आ चुका था। तो तैतीस में से उन्नीस को माइनस करोगे तो ये हमारे पास जो संख्या आ जाएगा वो क्या आ जाएगा बताओ, चौदह आ जाएगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, चार। एक तो ये संख्या आपसे इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। दूसरा जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो ऐसे पूछा जा सकता है, तीन या तीन या पांच से विभाज्य हो, तीन या किससे विभाज्य हो, पांच से। तो जब इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो याद रखना, देखो इसको कैसे करते हैं। पहले आपको कैसे निकालना पड़ेगा, बोलोगे सर पहले तीन से निकालते हैं, या तो तीन से विभाज्य हो या तो पांच से विभाज्य हो। तो तीन से विभाज्य होने वाली संख्या 500 तक, 500 तक तीन से विभाज्य होने वाली संख्या में से दो सौ चौरानवे तक तीन सौ विभाज, तीन से विभाज्य होने वाली संख्या को पहले घटा डालते हैं, ठीक है। तो पहले घटा डालो, यहां से तीन से काटोगे तो तीन इकाई तीन आएगा, तीन इकाई तीन बच गया दो, तीन छह के अठारह, तीन छह के अठारह, एक सौ छियासठ माइनस तीन नमे यहां पर आ जाएगा आपका सत्ताईस और तीन अट्ठे क्या आ गया चौबीस, तीन अट्ठे क्या आ गया है चौबीस, कट गया ये। अब एक सौ छियासठ में से अगर अंठानवे को माइनस करोगे तो ये जो आपके पास संख्या आएगा वो आएगा अड़सठ, वो संख्या क्या आ जाएगा बताओ अड़सठ। इसी तरह से हमें क्या निकालना पड़ेगा, पांच से कटने वाली संख्या। तो पांच से कटने वाली संख्या 500 तक, 500 तक पांच से कटने वाली संख्या 100 होगा और दो सौ चौरानवे तक पांच से कटने वाली जो संख्या होगी वो हमारे पास क्या हो जाएगी, देखो यहां पर लिखोगे 100, पांच से कटने वाली संख्या 100 और दो सौ चौरानवे, पांच पचे पच्चीस बच गया हमारे पास चार, पांच अट्ठे चालीस, तो एक सौ, एक सौ में से अंठावन को माइनस कर दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ बयालीस आ जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ जाएगा बयालीस आ जाएगा। यहां तक बिल्कुल सही है। अब सुनो, कुछ ऐसी भी संख्या है जो पंद्रह से भी कट जा रही है, तो पंद्रह से कटने वाली संख्या में हमने तीन वाला भी गिन लिया था और पांच वाला भी गिन लिया था, इसको भी वैसे ही करेंगे, पंद्रह से निकाल लेंगे, पहले पंद्रह से निकाल लेंगे, पंद्रह से डिवाइड करके दो सौ चौरानवे में, दो सौ चौरानवे में यहां पर क्या करोगे, पंद्रह से डिवाइड कर दोगे, पंद्रह से डिवाइड कर दोगे। अब जो ये हमारे पास संख्या आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, देखो अभी तक तो ये हमारे पास संख्या क्या आया था, चौदह आया था, बोला आया था क्या। तो हमें क्या करना चाहिए, अगर क्वेश्चन पूछ दिया है तीन या चार से, तीन या चार से, इस कंडीशन में तीन या पांच से, तो इस कंडीशन में क्या करेंगे, अड़सठ में बयालीस को जोड़ेंगे और चौदह घटा देंगे। अड़सठ में बयालीस, तीन से कटने वाली अड़सठ संख्या, पांच से कटने वाली बयालीस संख्या, और दोनों से कटने वाली संख्या हमारे पास क्या है बताओ, चौदह है, घटा देंगे। अड़सठ में बयालीस को जोड़ोगे तो अड़सठ और बयालीस मिलकर के ये हमारे पास एक सौ दस होगा, और एक सौ दस में से चौदह को घटा दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, छियानवे हो जाएगा। एक सौ दस में से चौदह को घटा दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, छियानवे। उम्मीद हम ये करते हैं कि ये क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट आपका क्या हो गया होगा, क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। कहा क्या जा रहा है कि ये हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास जो दिया हुआ है ये क्या कह रहा है कि पांच चार आठ बी, पांच चार और आठ और बी, ये किससे विभाज्य है, छह से विभाज्य है, किससे विभाज्य है, छह से। तो बी का मान ज्ञात करें। सबसे पहले तो यहां पर देख लो कि जो भी संख्या छह से विभाज्य होगा वह संख्या दो और तीन दोनों से विभाज्य होगा, और जब दो और तीन दोनों से विभाज्य हो गया तो एक बात तो पता चल गया, जो संख्या दो से विभाज्य होती है वह संख्या हमेशा क्या होता है, यूनिट डिजिट क्या होता है बताओ, एक इवन नंबर होता है, एक सम संख्या होगा। तो एक बात तो अपने को पता चल गया कि बी हमेशा क्या होगा, एक सम संख्या। ऑप्शन पे गौर करो, छह है, दो है, चार है और जीरो है, तो चारों का चारों ऑप्शन हमारे पास सम संख्या ही दिया हुआ है। अब हम किससे चेक करेंगे बताओ, तीन से। तीन से डिविजिबिलिटी का रूल हमने क्या बताया, 5 4 9 देखो 3 से कट गया। 8 में अब हम क्या जोड़े कि 3 से कट जाए? बोलोगे सर ऑप्शन उठा के जोड़ जोड़ के देख लीजिए ना। 8 में 6 जोड़ोगे, 8 6 14, अगर हम यहाँ पर 6 रखते हैं तो 8 6 14 क्या 3 से कटेगा? बोलोगे नहीं। 8 में यहाँ पर 2 रख करके चेक करो, 8 2 10, क्या 3 से कटेगा? नहीं। यहाँ पर 4 रख करके देखो ऑप्शन में, 8 4 12, 12 3 से कटेगा? बोलोगे हाँ सर ये कट जाएगा। तो इसका मतलब आंसर इसका क्या आ जाएगा बताओ? ऑप्शन नंबर 3। क्लियर है? ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा इसका? 3। उम्मीद करते हैं कि बातें आपके समझ में बिल्कुल सही तरीके से आ रही होंगी। क्या कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रहा है? आप लोग बीच बीच में क्या करो, बीच बीच में जो भी बच्चे लाइक नहीं किए हो तो बीच बीच में मैं आप सबको एक बार बता दूं कि अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, वीडियो आपको अच्छा लगेगा ही लगेगा, ये बात तय है। अगर क्या वीडियो आपको बिल्कुल अच्छा लगेगा ये बात कंफर्म रही है, तो आपको क्या करना है, बीच बीच में भाई एक बार लाइक करना है। साथ ही मैं आपको याद दिला दूं कि आप लोग इसको शेयर भी कर सकते हैं अपने अपने इंस्टाग्राम पे, अपने अपने फेसबुक पे, अपने अपने जो भी आप जो भी किसी ग्रुप में जुड़े हुए हैं उस ग्रुप में आप इसको क्या कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं, जिससे कि सभी बच्चों को लाभ प्राप्त हो सके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वह न्यूनतम पूर्ण वर्ग संख्या कौन सा है जो 12, 5 और 2 से पूर्णतः विभाज्य है। सबसे पहले तो यहां पर देखो, जैसे ही क्वेश्चन बोला ना कि पूर्ण वर्ग संख्या, तो पूर्ण वर्ग संख्या क्या 8 है क्या? नहीं। क्या 512 है क्या? नहीं। तो या तो या तो 144 है या तो क्या है बताओ 6 है। तो 12 और 6 और 2, 2 से कटने वाली संख्या न्यूनतम पूछा है। तो बताओ क्या 36 और 44 में न्यूनतम वाला कौन है? बोलोगे सर 36। क्या ये 2 से कट रहा है? बोलोगे हाँ सर 2 से कट रहा है। क्या 6 से कट रहा है? हाँ सर 6 से कट रहा है। क्या ये 12 से कट रहा है? बोलोगे हाँ सर कट रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा बताओ? ऑप्शन नंबर 4। इससे ज्यादा इसमें दिमाग लगाने का कोई जरूरत ही नहीं है। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो यहाँ पर शेषफल प्रमेय हमारे पास आ चुका है। शेषफल प्रमेय पे ध्यान देना है सभी बच्चों को। 2 पर पावर 125 लिख दिया है और इसको कहा जा रहा है क्या 11 से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा। 2 पर पावर 125 है जिसको 11 से विभाजित करने पर इसके बाद सारा का सारा वह कौन सी संख्या, 9 से कौन सी संख्या। शेषफल प्रमेय का बीच में एक क्वेश्चन आ गया है, हालांकि हमने अभी शेषफल प्रमेय नहीं बताया है, तो मैं आपको आगे इस क्वेश्चन के बारे में समझाऊंगा। शेषफल प्रमेय मैं आपको बताऊंगा, डिविजिबिलिटी का रूल पहले खत्म कर लेते हैं। तो 9 से कौन सी संख्या विभाज्य है, 9 से कौन सी संख्या विभाज्य है बताओ। पहला ऑप्शन देखो, पहला ऑप्शन देखो, 9 से 9 कट गया, 5 4 9 कट गया, तो पहला ऑप्शन, पहला जो कथन है वो बिल्कुल विभाज्य है। अब देखो यहाँ पर 7 6 13, 13 में 6 को जोड़ दो, 13 और 6 मिलकर के क्या हो जाएगा 19, 19 में 9 कट जाएगा, 1 बचेगा, 8 1 9, ये भी देखो कट गया। इसी तरह से 9 से 9 कट गया, 8 6 14, 14 में 5 को जोड़ दो, 14 में 5 को जोड़ोगे 19, ये बिल्कुल नहीं कटेगा, 14 में 5 को जोड़ोगे ये बिल्कुल नहीं कटेगा, 9 से 9 कट गया, 8 2 10, 10 8 18, ये भी देखो 9 से कट गया। तो आंसर क्या हो जाएगा 1 2 एवं 4, 1 2 एवं 4, यानी ऑप्शन नंबर 3 आपका बिल्कुल क्या है राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, सात से विभाज्य संख्या, दो अंकों की कितनी संख्या है जो सात से विभाज्य है? दो अंकों की कितनी संख्या है? दो अंकों की संख्या पहले देखो, दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है बताओ? दस है। दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है? दस है। और दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है बताओ? निन्यानवे है। अब इसको सात से डिविजिबिलिटी चेक करना है, सात से काटो, चौदह सते क्या हो जाता बताओ? अंठानवे। और सात से दस को काटो, सात से दस को तो नहीं काटना चाहिए था, असल में हमको क्या काटना चाहिए था? दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या में हमें किसको काटना चाहिए था? दस से गिनती करना शुरू करेंगे ना, दस से, ये असल में इसका कहने का क्या मतलब है, दस से निन्यानवे तक, तक जैसे बोलता है ना, सबसे बड़ा संख्या निन्यानवे लिख दो और दस में से एक घटा करके यहां पर नौ लिख दो, तो नौ तक सात से कटने वाली कितनी संख्या है? तो बोलोगे सर नौ तक सात से कटने वाली एक संख्या है, और सात से कटने, सात से कटने वाली निन्यानवे तक चौदह सत्ते अंठानवे, चौदह संख्या, तो निन्यानवे तक कटने वाली चौदह और दस से नीचे कटने वाली संख्या सात से एक, तो चौदह में से एक को घटा दोगे ये दो अंकों की संख्या हमारे पास निकल जाएगी जो सात से बिल्कुल कट जाएगी। तो आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा? Option number तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या दिया हुआ, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जो तैतालीस, इक्यानवे और एक सौ तिरासी को भाग देने पर प्रत्येक बार समान शेषफल बचता है। प्रत्येक बार समान शेषफल बचता है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें। देखो इस तरह का जो क्वेश्चन है वो एलसीएम एचसीएफ में भी आपको मिलेगा, एलसीएम एचसीएफ में भी आपको मिलेगा। मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूं इसको देखिए ध्यान से, मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूं इसको समझो। एग्जाम के दृष्टिकोण से इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, हम उठाएंगे सीधा सीधा ऑप्शन, हम उठाएंगे सीधा सीधा क्या बोलोगे सर आप उठा लीजिए डायरेक्ट ऑप्शन। ऑप्शन अगर उठाओगे तो बताओ ऑप्शन हमारे पास, हमारे पास संख्या क्या सब है, हमारे पास जो संख्या है वो देखो क्या है, तैतालीस है, इक्यानवे है और क्या है एक सौ तिरासी है। समान शेषफल बचता है। हम इसका दूसरा भी तरीका बताएंगे आपको, लेकिन ये जो तरीका हम आपको बताने जा रहे हैं ना, ये बेस्ट तरीका होगा आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपका क्या हो जाएगा, बेस्ट तरीका होगा। तैतालीस है, ये हमारे पास क्या है इक्यानवे है और ये हमारे पास क्या है एक सौ तिरासी है, एक सौ तिरासी। हम सबसे पहला ऑप्शन उठाते हैं सात, सात छह के बयालीस, एक शेषफल बचा, तेरह सते इक्यानवे, जीरो शेषफल बचा, तो समान शेषफल बचा क्या, सात छह के बयालीस। अगर हम इसको सात से काटे तो शेषफल क्या बचेगा, एक, और इसको अगर सात से काटे तो बताओ शेषफल क्या बचेगा, जीरो। तो समान शेषफल नहीं बचा, इसका मतलब ऑप्शन ए छटा गया। तेरह से काट के देखो, तेरह सत्ते इक्यानवे, इक्यानवे पूरा पूरा कट गया, तो शेषफल क्या बचेगा, जीरो। और तेरह तिया उनचालीस, शेषफल क्या बचेगा बोलोगे सर चार। इसका क्या मतलब हो जाएगा बताओ, इसका मतलब हो जाएगा भाई साहब कि समान शेषफल तेरह से भी नहीं हो पाएगा। हम नौ से काट के देखते हैं, नौ से, नौ से काट के देखोगे तो चार तीन सात।
अभी अभी हमने बताया 9 से काटना नहीं है, शेषफल निकालने के लिए 9 वाला में हमने क्या बताया था, रूल हमने 9 वाले में क्या बताया था, या तो आप 43 को अगर 9 से डिवाइड करोगे तो 9 चौका 36 आता है और शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा 36, 43 में से 36 को घटा दोगे तो ये 7 आ जाएगा। लेकिन हमने आपको क्या समझाया था, कभी भी 9 वाला चेक करना हो तो आप सीधा सीधा इसके अंकों को जोड़ दो, 4 प्लस 3 मिलकर के देखो क्या आ जाएगा 7। तो जो इसके अंकों का योगफल होगा वही इसका क्या हो जाएगा बताओ, शेषफल हो जाएगा। अब बताओ इसमें 9 से डिवाइड करोगे तो क्या शेषफल बचेगा, कुछ नहीं सोचना है, 9 से 9 कट गया, योगफल हमारे पास अंकों का क्या बचा बताओ, 1 बचा। 8 1 9 कट गया, इसका इसका शेषफल क्या बचा, 3 बचा। इसका मतलब है कि 9 से काटने पर 43 को शेषफल 7 बच रहा है, 91 को काटने पर 1 बच रहा है, यहां पर 3 बच रहा है। तो बताओ क्या ये भी ऑप्शन हो पाएगा क्या? और जब 3 ऑप्शन एलिमिनेट हो गया तो आंख बंद करो, आंसर मार करके आगे निकल जाओ। फिर भी हम यहां पर आपको चेक करके समझा देते हैं। यहां पर देखो ध्यान से, अगर हम 43 में 4 से डिवाइड करते हैं तो शेषफल हमारे पास क्या बचेगा, बोलोगे सर 3 बचेगा। इक्यानवे में इक्यानवे में अगर हम 4 से डिवाइड करते हैं तो शेषफल हमारे पास क्या बचेगा, देखो 88 कट जाएगा तो शेषफल अभी भी क्या बचा, 3 बचा। इसी तरह से 180 में अगर एक सौ, एक सौ अस्सी नहीं है, ये हमारे पास क्या है, 183 है। 183 में अगर आप 4 से डिवाइड करोगे तो देखो 4 चौका 16, 2 बच गया, 4 पंचे 20, क्या शेषफल बचा, बोलोगे सर 3 बचा। तो समान शेषफल बचा तो ऑप्शन से उठा करके ही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। बट जो चाहता है, जो चाहते हैं कि नहीं हमारा बेसिक नॉलेज भी ठीक हो जाए, तो समान शेषफल कभी भी बचेगा। तो ये हमारे पास क्या है, 43 है, 91 है और ये हमारे पास 183 है। इसका क्या कर लो, अंतर निकाल लो। इसका अंतर निकाल करके इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल लो। इक्यानवे में से 43 को घटाओ, 11 में से 3 गया तो ये 8 बच गया, 8 में से 4 गया तो ये हमारे पास 4 बच गया। एक सौ तिरासी में से 91 घटाओगे तो ये 2 बच जाएगा, 18 में से 9 घटाओगे तो ये 9 बच जाएगा। अब बताओ 48 और 92, 48 और 92 का अगर एचसीएफ निकालोगे तो ये देखो 12 चौका होता है 48, 12 चौका क्या होता है 48, और ये हो जाता है हमारे पास 23 चौका 92, 23 चौका 92। तो इसका जो एचसीएफ हो जाता है वो हमारे पास क्या हो जाता है, एचसीएफ हम निकालने के लिए दूसरा भी तरीका बताएंगे एलसीएम और एचसीएफ में। तो इसका एचसीएफ क्या हो गया बताओ, 4 हो गया, तो यही 4 हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ये हमारा क्या था, बिल्कुल बेसिक तरीका था। उम्मीद करते हैं कि बात समझ में आ गया होगा आप सबको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये हमारे पास क्या आ गया है, इकाई स्थान के अंक, इकाई स्थान के अंक, ठीक है, इकाई स्थान के ये हमारे पास आ गया है अंक, ठीक है, और शेषफल वाला इसके बाद है। तो पहले हम इकाई स्थान का जो अंक है उसके बारे में आपको वो कॉन्सेप्ट समझा देते हैं, बहुत ज्यादा डीप में हमें जाने का जरूरत बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो इकाई स्थान पर के अंक आप लोग यहाँ पर हेडिंग लगा सकते हो, इकाई स्थान के अंक, यूनिट डिजिट, क्या लिखोगे, यूनिट डिजिट।
ठीक है, ये आ गया आपका यूनिट डिजिट। मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं, देखो ध्यान से। अब कोई भी संख्या अगर हमारे पास दिया हुआ तेईस गुना दिया हुआ है चौबीस गुना दिया हुआ है छब्बीस गुना दिया हुआ है अट्ठाईस गुना दिया हुआ है सैंतीस, इस तरह का कोई संख्या दिया हुआ है और आपसे क्वेश्चन पूछेगा बताइए इसका जो गुणनफल है उसका यूनिट डिजिट क्या होगा, तो आप क्या करने लग जाओगे, सबको गुना करने लग जाओगे क्या? बिल्कुल गुना नहीं करोगे। क्या करोगे आप बताओ, यूनिट से यूनिट को मल्टीप्लाई करोगे। देखो यहाँ पर ये सात को किससे मल्टीप्लाई करते हैं, आठ से। सात अट्ठे क्या आ गया छप्पन, छप्पन का छह बच गया, छह को छह से गुना करो, छह छह के छत्तीस, फिर छह बच गया, छह को गुना करो चार से, छह चौका चौबीस, फिर चार बच गया, और चार को किससे गुना कर दो तीन से, चार तिया बारह, तो इकाई स्थान के जो आपका अंक हो जाएगा वो क्या हो जाएगा बताओ, दो हो जाएगा। क्या बात आया समझ में? क्या ये बात आया समझ में कि किस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा गया? एक तो ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि यूनिट से यूनिट को सारे में मल्टीप्लाई कर दो। अब लेकिन करने का मतलब ये नहीं कि सात अठे यहाँ पर फिर छप्पन लिख दिए, छप्पन को फिर यहाँ पर छह से गुना करने लग गए, नहीं, छप्पन का क्या लेना है, छह लेना है, फिर छह को छह से गुना करो, छह गुना छह क्या हो जाएगा छत्तीस, सात अठे छप्पन, छह हो गया, छह को छह से गुना करोगे छत्तीस का छह बच गया, छह को चार से गुना करो छह चौका चौबीस, यूनिट डिजिट क्या बचेगा चार, चार को तीन से गुना करो चार तिया बारह, यूनिट डिजिट क्या बचेगा दो। ये आपका आंसर क्या आ जाएगा बताओ, दो आंसर आ जाएगा। लेकिन इसी के लिए मैं आपको यहाँ पर कुछ कॉन्सेप्ट दे रहा हूं, इस कॉन्सेप्ट पे आप सबों को ध्यान देना है। मैं आपको जो कॉन्सेप्ट दे रहा हूं उस कॉन्सेप्ट पे आपको ध्यान देना है। अगर ये कॉन्सेप्ट आप समझ गए तो देखो कितना आसान हो जाएगा unit digit. Concept number one, सबसे पहले देखो, कभी भी कभी भी संख्या दिया रहे, कभी भी इस तरह का गुणनफल दिया रहे, पांच आ जाए और कहीं ना कहीं unit digit unit digit even number आ जाए, यूनिट डिजिट क्या आ जाए बताओ, इवन नंबर आ जाए या सम संख्या आ जाए, तो आंख बंद करके आंसर क्या लिख दोगे, इसका जो यूनिट डिजिट होगा, इसका जो इकाई स्थान का अंक होगा, इसका जो इकाई स्थान का अंक होगा, तो एकदम आंख बंद कर करके एक सेकंड में लिख दोगे सर जीरो। क्या लिख दोगे, जीरो। मैं दोनों को दो कॉन्सेप्ट यहां पर समझा रहा हूं, यहां पर समझना। इसके बाद अगर पांच आ गया और पांच के साथ इवन नंबर कहीं नहीं आया, इवन नंबर कहीं नहीं आया, सिर्फ ऑड ऑड नंबर ही आ रहा है, सिर्फ विषम विषम संख्या ही आ रहा है, तो याद रखना इसका जो यूनिट डिजिट हो जाएगा वो हमेशा क्या हो जाएगा, बोलोगे सर ये पांच हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल लेकर के समझाते हैं, जैसे हम यहाँ पर आपको एक एग्जाम्पल लेकर के समझाते हैं। एक क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है, लिखा हुआ है दो सौ सैतालीस गुना दो सौ अड़तालीस गुना लिखा हुआ है तीन सौ पैंतालीस गुना लिखा हुआ है छह सौ अंठावन गुना लिखा हुआ है सात सौ तिहत्तर। आपको बताना है कि इसका यूनिट डिजिट क्या होगा। इसमें ऐसे गुना नहीं करना है, तीन तीन अठे चौबीस का चार, फिर चार पंचे बीस, ऐसे गुना नहीं करना है। इसमें क्या करना है जानते हो, सिर्फ यहां पर देखो, सिर्फ यहां पर देखो और समझने का कोशिश करो। क्या यहां पर देखो, यहां पर क्या आया, पांच आया और पांच के साथ कहीं ना कहीं इवन नंबर है।
ऑड नंबर रहे चाहे नहीं रहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ पर पांच है और इवन नंबर है, पांच और इवन नंबर का कॉम्बिनेशन हमेशा यूनिट डिजिट क्या बनाएगा बताओ, यूनिट डिजिट इसका आंख बंद करके आंसर लिख दोगे सर जीरो होगा, ठीक है। एक और मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, एक और मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, जैसे ये हमारे पास लिखा हुआ दो सौ तैतालीस, ये हमारे पास लिखा हुआ तेरह सौ उनचास, ये हमारे पास लिखा हुआ तीन सौ सड़सठ, सात सौ पैंतालीस, नौ सौ तिरपन। देखो पांच आ गया है, पांच मिल गया है, पांच मिल गया। कहीं पे इवन नंबर है क्या, कहीं पे सम संख्या है क्या? बोलोगे सर कहीं पे सम संख्या नहीं है। तो पांच और सिर्फ और सिर्फ क्या है, ऑड नंबर का कॉम्बिनेशन है। तो पांच और ऑड नंबर का कॉम्बिनेशन है, तो इसका जो यूनिट डिजिट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बोलोगे सर इसका यूनिट डिजिट पांच हो जाएगा। इससे ज्यादा इसमें टाइम बिल्कुल भी नहीं लगाना है, इससे ज्यादा टाइम इसमें बिल्कुल भी क्या करना है, नहीं लगाना है। फिर देखो नेक्स्ट पे, नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज पे यहां पर मैं आपको समझाता हूं, ध्यान से देखना सभी बच्चे, उसके बाद मैं समझाता हूं। उसके बाद कभी कभार इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाता है, जैसे लिखा हुआ रहेगा दो सौ बारह, दो सौ बारह पर पावर क्या दी दी है, ये बयालीस दे दिया है। तो इस तरह का पावर दे देगा आपको, और पावर देने के बाद इसमें पूछ देगा क्या भाई साहब आप इसका बताइए कि इकाई स्थान का अंक क्या होगा, इस इस तरह का जो संख्या है इसका इकाई अंक क्या होगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ देगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ देगा। अब मेरी बातों को समझने का कोशिश करना, अब मेरी बातों को समझने का कोशिश करना। इसके लिए मैं आपको जो एक कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, यहां पर दो तीन कॉन्सेप्ट होगा, दो तीन कॉन्सेप्ट से हम इसके कॉन्सेप्ट को पूरा का पूरा क्लियर कर लेंगे। सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है याद रखना, दो चीज होता है। एक तो हमारे पास नीचे में क्या होता है, नीचे में होता है बेस, नीचे वाला, नीचे वाले को हम लोग क्या बोलते हैं बेस, और ऊपर वाले को हम लोग बोलते हैं पावर। ऊपर वाले को क्या बोलते हैं हम लोग पावर, इसको याद रखना। अब देखो पहला जो कॉन्सेप्ट है इसको समझो। पहला जो कॉन्सेप्ट है, पहला कॉन्सेप्ट ये है कि अगर सबसे पहले चेक करो बेस का, आधार का इकाई अंक, आधार का इकाई अंक, आधार का इकाई अंक, आधार का इकाई अंक अगर जीरो रहे, एक रहे, पांच रहे या छह रहे इकाई अंक, तो याद रखना पावर कुछ भी हो, पावर कुछ भी हो, पावर कुछ भी हो, ये हमेशा बेस का इकाई अंक अगर जीरो रहे, अगर बेस का इकाई अंक जीरो रहे, एक रहे, पांच रहे, छह रहे, तो पावर कुछ भी हो उससे कोई मतलब नहीं है। आंसर हमारा यूनिट डिजिट क्या आएगा, जीरो का जीरो ही आएगा, एक का एक ही आएगा, पांच का पांच ही आएगा, और छह का क्या आएगा, छह ही आएगा। याद रहेगा?
हम यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लेकर के आपको समझाते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल लेकर के हम आपको समझाते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है, लिखा हुआ है 241 पर पावर है एक्स वाई जेड, 241 पर पावर है 242, बताना है इसका इकाई स्थान का अंक क्या होगा, यूनिट डिजिट क्या होगा। तो बोलोगे सर इसका यूनिट डिजिट एक हो जाएगा, इसका यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। फिर सुनो, हमारे पास लिखा हुआ है 245, 245 पर पावर क्या लिखा हुआ है एक्स वाई जेड, मतलब पावर कुछ भी हो उससे अपने को कोई मतलब नहीं है, इसका यूनिट डिजिट क्या रह जाएगा बताओ, पांच का पांच ही रह जाएगा। इसी तरह से हमारे पास कोई भी संख्या दे दो, लिखा हुआ 740, 740 पर पावर क्या हमारे पास है, लिख लेते हैं A B C, A B C. Unit digit पे बेस का यूनिट डिजिट क्या है, जीरो है, तो इसका मतलब है कि इसका पूरा का यूनिट डिजिट भी हमारे पास क्या हो जाएगा बताओ, जीरो ही हो जाएगा। एक और संख्या लिख लेते हैं जैसे 736, तो 736 पर पावर अगर लिख लोगे तीन सौ बयालीस, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, यूनिट डिजिट बेस का क्या है, छह है, इसका आंसर भी क्या आ जाएगा बताओ, यूनिट डिजिट हमारे पास क्या हो जाएगा, बोलोगे सर छह का तो छह ही हो जाएगा। क्या बात आया समझ में? एक और क्वेश्चन हम यहाँ पर लेकर के आपको दिखाते हैं, एक और क्वेश्चन हम लेकर के दिखाते हैं। अब अच्छा एक बात आप सब बच्चों ये बताओ, अगर हमारे पास लिखा हुआ है चौबीस सौ बयालीस और उसमें से हमें घटाना है चौदह सौ संतावन को, चौदह सौ संतावन को, या आप यहां पर लिख लो चौदह सौ अंठावन को, तो यूनिट डिजिट क्या होगा? आप बोलोगे क्या क्या कि सर सर ये जो है ना ये चौबीस सौ बयालीस है और इस चौबीस सौ बयालीस में से हम चौदह सौ अंठावन को घटाते हैं। कैसे घटाते हैं बताओ, बच्चा में कैसे घटाते थे? बोलते थे दो, दो में से नहीं कट गया तो आगे दस पैंचा लो, आगे से एक लोगे तो इकाई स्थान पे देखो चार में से एक घटेगा तो ये तो दहाई स्थान पे है ना, तो दहाई स्थान पे है तो एक यहां से जाएगा तो आगे आके क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, दस दो बारह, बारह में से आठ घटा दिए तो क्या आ गया, यूनिट डिजिट चार आ गया। लेकिन ऐसे नहीं बनाना है, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, इसका दो लो और इसका आठ लो, यहां पर क्या आ जाएगा दो, दो में से आठ को घटाओगे तो क्या हमारे पास माइनस छह आ गया क्या? बोलोगे हाँ सर माइनस छह, माइनस छह कभी भी यूनिट डिजिट हो सकता है? नहीं हो सकता है। ये जो दस पैंचा ले रहे थे ना, उस दस को हम यहाँ पर क्या करते हैं, अपने मन से जोड़ देते हैं। अगर निगेटिव में आ जाए ना, इसको दस जोड़ दो, दस जैसे ही जोड़ दोगे तो इसका यूनिट डिजिट क्या आ जाएगा बताओ, चार आ जाएगा। क्या आप बात समझ पा रहे हैं क्या? तो एक मैं क्वेश्चन आपको दे करके समझ लेता हूं कि आपको आया कि नहीं आया। जैसे ये हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है, लिखा हुआ दो सौ इकतालीस पर पावर है बत्तीस, दो सौ इकतालीस पर पावर है बत्तीस, प्लस फिर लिखा हुआ है पैंतालीस पर पावर है छियालीस, पैंतालीस पर पावर है छियालीस, और ये हमारे पास जो है माइनस कर दिया है, माइनस कर दिया है छिहत्तर पर पावर बहत्तर, छिहत्तर पर पावर क्या है बहत्तर, और फिर माइनस कर दिया है, माइनस कर दिया है पैंतालीस पर पावर बयालीस, पैंतालीस पर पावर बयालीस। बताओ इसका आंसर क्या होगा? तो बोलोगे सर ये तो डायरेक्ट एक वाला है, तो एक को देखेंगे तो एक ही आ जाएगा, पावर कुछ भी हो। पांच देखेंगे तो पांच ही आ जाएगा, छह देखेंगे तो छह ही आ जाएगा, और पांच देखेंगे तो क्या आ जाएगा, पांच ही आ जाएगा। तो पांच प्लस एक मिलकर के छह, छह से छह कट गया, हमारे पास फाइनली क्या आया बताओ? बोलोगे सर हमारे पास तो माइनस पांच आया, लेकिन अभी अभी हमने बताया था कि आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको जो करना है वो करना है इसमें दस ऐड। क्यों? वही जो दस पैंचा ले रहे थे ना, वही हमारा उत्तर हो जाएगा। दस में से पांच घटा दोगे ये आंसर हमारा क्या आ जाएगा बताओ, पांच आ जाएगा। क्या बात आया समझ में? तो अभी अभी तक जो हमने समझाया वो हमने समझाया कि बेस का इकाई स्थान का अंक जीरो एक पांच छह रहे। अभी तक अंक में कितना अंक आ चुका है? बोलोगे सर चार अंक आ चुका है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, एक और स्टेप हम लोग लेते हैं यहाँ पर। एक और चीज मैं आपको यहाँ पर सिखाना चाहता हूं कि बेस का इकाई अंक सर क्या चार भी हो सकता है क्या? बोलोगे हाँ सर चार भी हो सकता है। तो याद रखना, अगर बेस का इकाई अंक, अगर बेस का इकाई अंक, अगर बेस का इकाई अंक चार रहे या बेस का इकाई अंक नौ रहे तो पावर चेक करना पड़ेगा। क्या पावर चेक करना पड़ेगा वो मैं आपको समझाता हूं। पावर क्या चेक करना पड़ेगा, अगर पावर ऑड नंबर रहे, अगर चार रहे और पावर क्या रहे, ऑड नंबर रहे, विषम रहे, तो इसका जो आंसर आएगा, इसका जो यूनिट डिजिट हो जाएगा वो क्या रह जाएगा, चार ही रह जाएगा। लेकिन अगर चार पर पावर इवन नंबर रहे, चार पर पावर क्या रहे, इवन नंबर रहे, सम संख्या रहे, तो भी इसका यूनिट डिजिट या इकाई स्थान का जो अंक हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। इसके अलावा इसमें कुछ और भी चेक करने का बिल्कुल जरूरत नहीं है। अब हम किस पे आते हैं, देखो यहाँ पर नौ का भी स्पेशल रूल है। नौ का स्पेशल रूल में भी आपको समझाते हैं। अगर नौ है, यूनिट डिजिट नौ है, तो पावर में चेक करो कि सम है कि विषम है। यहां पर हमने ऑड लिखा है, ऑड का मतलब क्या हो जाता है बताओ, विषम संख्या। अगर नौ पर पावर ऑड नंबर रहे तो उस कंडीशन में जो यूनिट डिजिट आएगा वो हमारा क्या आ जाएगा, नौ का नौ ही हो जाएगा। लेकिन नौ पर पावर अगर इवन नंबर हमारे पास दिया रहे, क्या दिया रहे, सम संख्या दिया रहे, तो इस कंडीशन में जो हमारे पास यूनिट डिजिट हो जाएगा वो एक हो जाएगा। याद रखना, याद रखना और याद रखना। जैसे मैं आपको यहां पर कुछ एग्जांपल देकर के आपको समझाता हूं। जैसे एक हमारे पास क्वेश्चन है, एक हमारे पास देखो क्वेश्चन आ गया है, लिखा हुआ एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस पर पावर है बयालीस, ठीक है। फिर यहां पर लिखा हुआ प्लस एक सौ उनचास, एक सौ उनचास पर पावर दे दिया है चौवालीस, ठीक है। और फिर यहां पर माइनस कर दिया है, माइनस कर दिया है एक सौ।
चौंतीस पर पावर, एक सौ चौंतीस पर पावर सैतालीस, ठीक है। और फिर माइनस यहाँ पर कर दिया है कि उनचास पर पावर, उनचास पर पावर हमारे पास दे दिया है उनचास, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बताइए यूनिट डिजिट इसका क्या होगा, इकाई स्थान का अंक क्या होगा। तो बोलोगे सर चुटकी का खेल है ये, तो हमारे पास बेस का इकाई अंक क्या है, चार है, और चार पे पावर हमें चेक करना है कि इवन है कि ऑड है। चार पे पावर अगर इवन रहे, चार पे पावर इवन है, चार पर पावर अगर इवन है तो यूनिट डिजिट क्या होगा, बोलोगे सर इसमें आंख बंद करके डायरेक्ट लिख देंगे सर ये तो छह होगा। इसी तरह से यहाँ पर क्या है, नौ है और पावर में क्या है, इवन नंबर है, तो इसका इसका यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, पावर में अगर इवन है तो ये क्या हो जाएगा बताओ, एक हो जाएगा। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं। फिर देखो यहाँ पर माइनस है तो माइनस रखो, यूनिट डिजिट क्या है बताओ, चार है, चार है, इस बार पावर क्या है बताओ, ऑड नंबर है। अगर ऑड नंबर पावर है, ऑड नंबर पावर है, विषम संख्या पावर है, तो चार पर पावर ऑड नंबर क्या हो जाता है बताओ, यूनिट डिजिट बोलोगे सर चार ही हो जाता है। इसी तरह से यहां पर हमारे पास नौ दिया हुआ है और पावर में हमारे पास ऑड है कि इवन है, बोलोगे सर ये तो विषम संख्या है, और नौ पर पावर विषम संख्या हो तो इसका यूनिट डिजिट क्या हो जाता है, नौ ही हो जाता है। अब आप क्या बोलोगे, अब आप बोलोगे सर छह प्लस एक मिल करके सात, सात में से दो नौ को घटाएंगे माइनस दो, माइनस दो, माइनस चार मिल करके क्या हो जाएगा, माइनस छह। और जैसा कि हमने माइनस वाला कंडीशन में बताया था, अगर माइनस में आ जाए तो उस कंडीशन में हम लोग इसमें क्या जोड़ देते हैं बताओ, दस जोड़ देते हैं। दस जोड़ करके आंसर लिख देते हैं कि सर इसका यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, इसका यूनिट डिजिट हो जाएगा चार। क्या आया बात समझ में? अब तो ये हो गया हमारे पास चार और नौ के बारे में, ठीक है। अब इसके अलावा देखो यहां पर नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। बेस का यूनिट डिजिट हमने जीरो बता दिया, एक बता दिया, पांच बता दिया, छह बता दिया, चार बता दिया, नौ बता दिया। बेस का हमने क्या सब बता दिया, जीरो बता दिया, एक बता दिया, पांच बता दिया, छह बता दिया, चार बता दिया और नौ बता दिया। अब बेस का यूनिट डिजिट क्या सब हो सकता है, बोलोगे सर बेस का यूनिट डिजिट दो हो सकता है, बेस का यूनिट डिजिट तीन हो सकता है, बेस का यूनिट डिजिट सात हो सकता है, बेस का यूनिट डिजिट आठ हो सकता है। अब इसके अलावा कोई डिजिट हमारे पास बचता ही नहीं है। अब जब इसके अलावा हमारे पास कोई डिजिट बचता नहीं है तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, देखना ध्यान से, सभी बच्चे देखना ध्यान से। हम यहाँ पर क्या करते हैं ना, यहां पर हम आपको तरीका समझाते हैं कुछ क्वेश्चन के ही माध्यम से, डायरेक्ट क्वेश्चन के माध्यम से मैं आपको तरीका समझाता हूं, जिससे कि आपका एग्जाम्पल भी हो जाए और क्वेश्चन भी आपको क्लियर समझ में आ जाए। जैसे दो सौ बयालीस दिया हुआ और दो सौ बयालीस पर पावर हमारे पास दे दिया है बयालीस, ठीक है। तो कभी भी बेस का इकाई अंक अगर दो रहे, अगर बेस का इकाई अंक दो रहे तो पावर में करो चार से डिवाइड। पावर में क्या करोगे, पावर में करोगे सर चार से डिवाइड। पावर में क्या करोगे सर, चार से डिवाइड करेंगे। क्यों चार से डिवाइड करेंगे, अभी भूल जाओ इस बात को, क्यों, अभी चूंकि टाइम कम है तो हम डायरेक्ट आपको समझा रहे कॉन्सेप्ट। ये सारा बेसिक से होता है, साइक्लिसिटी होता है। चार बार के बाद चार बार अगर दो को मल्टीप्लाई करोगे, चार बार अगर दो को मल्टीप्लाई करोगे तो उसके बाद रिपीट होना शुरू हो जाता है, इसीलिए चार से डिवाइड करते हैं। चार से डिवाइड करने के बाद शेषफल क्या आएगा, शेषफल देखोगे चार दे चालीस, तो शेषफल क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब जो ये हमारे पास शेषफल आया ना, ये जो शेषफल आया उसको बेस के पावर के रूप में लिख दो। उसको किसके रूप में लिख दो, उसको लिख दो बेस के पावर के रूप में। दो पर पावर क्या हो जाएगा, दो। क्या दो पर पावर दो का मतलब चार होता है क्या, बोलोगे हाँ। इसी तरह से सब में तीन में, सात में, आठ में, सब में वही काम करना पड़ेगा। जैसे हम यहां पर लिख लेते हैं दो सौ तैतालीस और दो सौ तैतालीस पर पावर हमारे पास आ गया है पैंतालीस, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे बताओ, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, तो बोलोगे सर इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व कीजिए कि दो सौ तैतालीस जो है इसका यूनिट डिजिट हमारे पास क्या है, तीन है। तो जब तीन दिखे ना तो हम क्या करते हैं सर, पावर में चार से कर देते हैं डिवाइड। पावर में जब चार से डिवाइड करते हैं तो शेषफल खोजते हैं कि हमारे पास क्या आया। पावर में चार से डिवाइड करने के बाद देखो शेषफल हमारे पास क्या आया, एक आया। और जो शेषफल आता है इसके यूनिट डिजिट के पावर के रूप में लिख देते हैं। तो तीन पर पावर एक आ जाएगा, तो सर क्या हो जाएगा यहाँ पर, तीन आ जाएगा, ठीक है। बात आया समझ में? बोलोगे सर शेषफल कभी कभार तो जीरो भी आ सकता है, ये भी बात तो हो सकता है ना कि शेषफल सर कभी कभार जीरो भी आ सकता है। जैसे हमारे पास लिखा हुआ सात सौ अड़तालीस, अब सात सौ अड़तालीस पर पावर हम लोग लिख देंगे, जैसे ये हमारे पास है एक सौ चौवालीस। तो हमने क्या देखा कि बेस का यूनिट डिजिट क्या है, आठ है। और जब बेस का यूनिट डिजिट आठ होता है तो हम क्या करते हैं, पावर में चार से डिवाइड करते हैं। तो बेस का यूनिट डिजिट हमारे पास आठ है, पावर हमारे पास क्या है एक सौ चौवालीस, और एक सौ चौवालीस में चार से डिवाइड करते हैं। पूरा में मत करो, चार से डिविजिबिलिटी का रूल हमने बताया अंतिम दो डिजिट में करना पड़ेगा आपको। तो चार से अगर डिवाइड करोगे तो चौवालीस ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो बताओ शेषफल हमारे पास क्या बचा, बोलोगे सर शेषफल हमारे पास जीरो बचा। लेकिन याद रखना आठ पर पावर जीरो मत लिखना, आठ पर पावर जीरो मत लिखना, क्योंकि आठ पर पावर जीरो का मतलब एक हो जाएगा और यहां पर ये हो जाएगा बिल्कुल गलत। इस कंडीशन में क्या लिखना है बताओ, अगर ये जीरो आया हुआ है तो याद रखना जीरो के बदले जीरो ना लिख करके जीरो के बदले जीरो के बदले आपको लिखना है चार। यानी ये जो जीरो आ गया अगर रिमाइंडर, तो इस आठ पर पावर क्या लिखोगे बताओ, चार लिखोगे। आठ अटे चौसठ, आठ अटे चौसठ, चार चौका सोलह, यूनिट डिजिट क्या आ जाएगा आपका छह। उम्मीद करते हैं कि बातें आपको समझ में बिल्कुल आ गई होंगी, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन पे, क्वेश्चन पे ध्यान दो, क्वेश्चन पे ध्यान दो, क्वेश्चन पे आते हैं यहां से। ये हमारे पास देखो इसका इकाई स्थान का अंक पूछ रहा है। क्वेश्चन जो हमारे पास आया हुआ है इसमें पूछ रहा है भाई साहब कि आप इसका इकाई स्थान का अंक निकालिए। तो यूनिट डिजिट हमारे पास क्या है, बेस का यूनिट डिजिट क्या है, दो है। तो दो है अगर हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, पावर में चार से डिवाइड करेंगे। अगर हम पावर में चार से डिवाइड करते हैं, यहाँ पर मैं इसको एक बार फिर से लिख देता हूं जिससे कि बाद में भी आप इसको देखो तो ये आपके काम आ जाए। दो पर पावर ये हमारे पास क्या दिया हुआ, तेईस दिया हुआ। यूनिट डिजिट हमारे पास क्या है, दो है बेस का, तो पावर में हमें क्या करना पड़ेगा, चार से डिवाइड करना पड़ेगा। शेषफल हमारे पास क्या आ गया, चार पंचे बीस, तो शेषफल क्या आ गया, तीन आ गया। इसका मतलब है कि दो पर पावर हमें क्या लेके चलना पड़ेगा, बोलोगे सर तीन। इसके बाद फिर गुना है, हालांकि इस क्वेश्चन को पूरा बनाएंगे ही नहीं, पूछो क्यों।
पूरा बनाएंगे ही नहीं। क्यों क्यों नहीं बनाएंगे? देखो इसलिए नहीं बनाएंगे, इसलिए नहीं बनाएंगे बांगड़ू, समझो मेरी बात को। यूनिट डिजिट पे क्या आएगा? पांच, बोला आएगा पांच। और उसके बाद यहां पर देखो क्या है बताओ, दो है। अगर यहां पर पांच है, यहां पर दो पर पावर कुछ भी है, तो यूनिट डिजिट तो कम से कम दो पर पावर कुछ भी रहेगा। इवन नंबर पे इवन पावर रहता है तो हमेशा यूनिट डिजिट क्या आता है या संख्या क्या आता है, इवन ही आता है। और पांच मिल गया है और इवन नंबर का कॉम्बिनेशन मिल गया है। अभी अभी हमने आपको कॉम्बिनेशन समझाया था, अभी अभी हमने आपको कॉम्बिनेशन समझाया था कि कहीं भी अगर पांच मिल जाए, क्या मिल जाए, पांच मिल जाए, पांच मिल जाए और इवन नंबर मिल जाए, देखो पांच मिल जाए और इवन नंबर मिल जाए, तो इसका यूनिट डिजिट हमेशा क्या हो जाएगा, जीरो। इसको पूरा बनाने का बिल्कुल भी जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ये संख्या हमारे पास क्या आ चुका है, ये संख्या हमारे पास देखो क्या आ चुका है, पांच का तो पांच ही होगा, पावर कुछ भी रहे उससे कोई मतलब नहीं है। दो पर पावर कुछ भी दिया हुआ, लेकिन इसका यूनिट डिजिट तो दो ही आएगा, या नहीं तो इवन नंबर ही आएगा। तो पांच और इवन नंबर का कॉम्बिनेशन यूनिट डिजिट क्या बनाएगा, जीरो। बाकी गुना करने का कोई जरूरत नहीं है। आंसर क्या आ जाएगा बताओ, ऑप्शन नंबर तीन। बात आया समझ में? आप इसको अगर बनाना चाहोगे, हम इसको कॉन्सेप्ट क्लियर करके बता देते हैं। कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए एक बार हम समझा देते हैं। दो पर पावर अगर तेईस दिया हुआ, दो पर पावर अगर तेईस दिया हुआ तो क्या करना पड़ेगा, चार से डिवाइड करना पड़ेगा। शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा, बोलोगे सर तीन, यानी दो पर पावर क्या कर दोगे, यहां पर तीन कर दोगे, ठीक है, गुना। इसी तरह से अगर तीन पर पावर हमारे पास इकतालीस आया हुआ है तो इस इकतालीस को क्या करोगे, चार से डिवाइड कर दोगे। चार से डिवाइड करोगे तो शेषफल क्या आ जाएगा, बोलोगे सर एक, यानी यहां पर हमें क्या लिखना पड़ेगा, तीन पर पावर एक लिखना पड़ेगा। पांच है तो पावर के पास जाना भी नहीं है, सीधा सीधा क्या लिख दोगे, यूनिट डिजिट तो पांच ही होगा। इसमें हमने बताया था नो चेंज। अब इसके बाद हमारे पास क्या दिया हुआ, सात पर पावर चार दिया हुआ, तो चार दिया हुआ सात पर पावर चार, तो चार को चार से डिवाइड करोगे जीरो ही आ जाएगा, तो बाद में जीरो के बदले चार ही लिखना पड़ेगा। तो सात सते उनचास, नौ नौ इक्यासी। हमने हम इसको कैसे करते हैं, देखो सात सते उनचास, उनचास गुना उनचास लिख सकते हैं ना, सात का स्क्वायर गुना सात का स्क्वायर, बोलोगे हाँ। और नौ नौ में क्या हो जाएगा, इक्यासी, यानी यूनिट डिजिट क्या आ जाएगा आपका, एक आ जाएगा। अब देखो दो पर पावर तीन का मतलब आठ होगा, तीन पर पावर एक का मतलब तीन होगा, यहाँ पर हमारे पास पांच है, पांच के बाद इसका यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, बोलोगे सर एक हो जाएगा। तो बतवा वही ना हो गया जी, पांच गुना आठ, आठ पंचे चालीस, चालीस के लिए जीरो आ गया, जीरो को तीन से गुना करोगे जीरो ही, फिर जीरो को एक से गुना करोगे जीरो ही, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा बताओ, जीरो। तो इसको बनाने का बिल्कुल जरूरत नहीं है, पहले हम यहां पर चेक कर लेंगे पांच और इवन नंबर का कॉम्बिनेशन। बात आ गया समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि हम संख्या पैंसठ का वर्ग करते हैं तो इकाई स्थान अंक क्या होगा? क्या आंख बंद करके आंसर लिख दोगे पांच? क्या पैंसठ का बोला है वर्ग करने के लिए, तो पैंसठ का वर्ग क्यों करें हम बताओ। यूनिट डिजिट बेस का क्या है पांच, और पांच के लिए हमने क्या कहा, पावर कुछ भी हो उससे कोई मतलब नहीं है, इसका यूनिट डिजिट हमेशा क्या रहता है, पांच ही रहता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या दिया हुआ है, इसका इकाई स्थान का अंक पता करना है, इकाई स्थान का अंक। यहाँ पर ये देखो मल्टीप्लीकेशन में सात तिया इक्कीस, एक बच गया, एक को चार से गुना करोगे चार आ जाएगा। इस इतना दूर हमारे पास गुना में था तो ये चार आ गया, यहाँ पर फिर प्लस में है, और इसका यूनिट डिजिट क्या है, पांच है, तो पांच में चार को जोड़ दोगे, यूनिट से यूनिट जोड़ दोगे तो आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, नौ, option number B. Clear. Next question पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो हमारे पास क्या दिया हुआ, इसका हम क्यों निकाले, क्यों क्यों निकाले बताओ। यहाँ पर क्या है, पांच है, और यहाँ पर ये जो छह है ये इवन नंबर है, बाकी किसी से भी गुना है उससे कोई मतलब नहीं है। पांच और इवन नंबर का कॉम्बिनेशन मल्टीप्लाई हो जाएगा तो हमेशा क्या बनाएगा बताओ, जीरो बनाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास दिया हुआ है, फिर से इकाई स्थान का अंक है, इस बार कहीं पे पांच पांच नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पर क्या करोगे बताओ, छह को करोगे चार से गुना, छह चौका क्या हो जाएगा बताओ, चौबीस, चौबीस के लिए क्या लिखोगे, चार, ओके। और यहाँ पर यहाँ पर प्लस का साइन है तो प्लस हमने लिख दिया। नौ को करते हैं नौ से मल्टीप्लाई, नौ इकाई नौ नौ में इक्यासी, इक्यासी का यूनिट डिजिट क्या होगा, एक, चार में एक को ऐड कर दोगे तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, पांच आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर है, बिल्कुल सही उत्तर है। बोलो इसमें कोई प्रॉब्लम किसी बच्चे को? बोलोगे सर बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। देखो अब बताओ यहाँ पर क्वेश्चन हमारे पास इकाई स्थान का अंक पूछ रहा है, तो इकाई स्थान का अगर अंक पूछ रहा है तो ये यहाँ पर क्या है, एक है, तो एक के बदले में क्या लिखोगे बताओ, बोलोगे सर एक के बदले तो एक ही लिखेंगे, पावर कुछ भी रहे उससे कोई मतलब नहीं है। अब यहाँ पर तीन है, पावर में किससे डिवाइड करोगे, चार से। अगर पावर में चार से डिवाइड करोगे तो शेषफल हमारे पास क्या आएगा, बोलोगे सर एक आएगा, यानी तीन पर पावर यहां पर क्या लिखोगे एक, और तीन पर पावर एक को लिखने का मतलब है तीन ही लिख देना, माइनस। फिर यूनिट डिजिट अगर सात है तो चार से डिवाइड करोगे पावर में, अठारह में अगर चार से डिवाइड करते हैं तो शेषफल क्या बचता है, दो। सात पर पावर दो लिखोगे, सात पर पावर दो लिखोगे, सात का स्क्वायर हो जाएगा उनचास, उनचास के लिए ये हमारे पास क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। अब हमारे पास हो चुका है चार, चार माइनस नौ, चार माइनस नौ बराबर माइनस पांच के। हमने बताया था कभी भी माइनस में आ जाए तो इसको क्या करना है बताओ, दस ऐड कर देना है, तो आंसर आपके पास क्या आ जाएगा बताओ, ये पांच आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या दिया हुआ, फिर से इकाई स्थान का अंक है। अब हम उम्मीद कर सकते हैं ये सेम टू सेम क्वेश्चन क्या कर दिया है, यहाँ पर आ गया सेम टू सेम क्वेश्चन। देखो जैसे ये हमारे पास एक छोटा सा क्वेश्चन आ गया है, हालांकि ये बड़ा नहीं हो पाया, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, इसको आप अब आराम से होमवर्क के रूप में बना सकते हो। बोलो होमवर्क के रूप में बना करके इसका कमेंट हमें जरूर करना। ये अगर आपको नहीं दिख रहा है तो हम आपको थोड़ा सा बड़ा करके लिख देते हैं। तिरसठ पर पावर ये अट्ठाईस है, प्लस ये आपके पास चौबीस पर पावर दिया हुआ बारह और माइनस दिया हुआ सत्ताईस पर पावर बाईस। तो इसका आप आंसर जरूर करके बताना हमें कमेंट बॉक्स में। कहाँ बताओगे? कमेंट बॉक्स में आंसर करके आप हमें जरूर बता देंगे।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या दिया हुआ क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए गुणनफल में इकाई स्थान का अंक क्या है। इसको ये ये भी अब आप आराम से बना दोगे, बताओ कोई दिक्कत है क्या? इसका भी क्वेश्चन बना करके आप इसका जो उत्तर दोगे, आंसर जो दोगे वो कहां पर दे दोगे, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में। उम्मीद करते हैं कि सभी बच्चे अब इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी के साथ बना देंगे। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट देखो हमारे पास जो क्वेश्चन दिया हुआ है ये क्या कह रहा है, गुणनफल है, इसका इकाई अंक क्या होगा। चलो ये भी सात या इक्कीस यूनिट डिजिट एक हो जाएगा, इसमें तो लिखने का भी जरूरत नहीं है। बताओ लिखने का जरूरत है? सात को किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, तीन से, सात या क्या हो जाएगा आपका, इक्कीस हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। हाँ देखो इस तरह का कॉन्सेप्ट हमने कल बताया था आपको, इस तरह का कॉन्सेप्ट हमने कल बताया था आपको। अब ध्यान से सुनो, कहा जा रहा है एक संख्या को 221 से विभाजित करने पर, इस सं, किसी संख्या को 221 से विभाजित करने पर शेषफल हमारे पास क्या आ रहा है, 30 आ रहा है। तो इसी संख्या को अगर 13 से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या आएगा। हम पहले चेक करेंगे 221 13 से कट रहा है क्या, 13 इकाई 13 बच गया 9, 13 सते इक्यानवे कट रहा है। इसका मतलब है कि डायरेक्ट हम क्या करेंगे, 13 से डायरेक्ट हम 30 में भाग लगाएंगे। 13 दूनी 26 हो रहा है, 13 दूनी 26 हो रहा है, 30 में से 26 घट जाएगा तो हमारे पास जो शेषफल बचेगा वो क्या बच जाएगा, 4, ऑप्शन नंबर ए। हमने कल इसका बेसिक समझाया था, जो संख्या 221 से कट रहा है, जो संख्या 221 से कट रहा है वो संख्या 221 का कोई मल्टीपल होगा, बोलोगे हाँ, और 30 शेषफल बच रहा है तो इसका मतलब 30 इसमें एक्स्ट्रा होगा, बोलोगे हाँ। अब इसी ये पूरा का पूरा संख्या हमारे पास बन चुका है 221 एक्स प्लस तीस। अब हम इसको क्या करेंगे ना, 13 से डिवाइड कर देंगे। किससे डिवाइड कर देंगे, 13 से। अगर हम इसको 13 से डिवाइड करते हैं तो 221 देखो 13 से कट रहा है, बोलोगे हाँ सर कट रहा है। अगर 221 13 से कट रहा है तो इसका मतलब है कि 221 का कोई भी मल्टीपल 13 से कट जाएगा, और कोई भी मल्टीपल अगर 13 से कट जाएगा तो शेषफल क्या बचेगा, जीरो। इसी तरह से 30 में अगर 13 से डिवाइड करोगे, 13 दूनी 26, तो शेषफल क्या बचेगा, 4। 4 में जीरो को ऐड कर दोगे तो ये क्या आ जाएगा बताओ, 4 आ जाएगा। उम्मीद करते हैं कि बात आपको समझ में आ गया होगा बेसिक से भी। यही बात हमने क्या समझाया था कल के डेट में, कल ही हमने आपको समझाया था। अगर ये लिखा हुआ 221 से किसी संख्या को काटने पर 30 शेषफल बच रहा है तो बताना है कि बताओ तो, बताओ तो अगर हम इसको 25 से काटे तो क्या शेषफल बचेगा। आंख बंद करता है लोग, डायरेक्ट इसमें भाग लगा देता है, बोलता है सर इसका आंसर तो होगा 5, ये कट गया, ये गलत हो गया। बात आया समझ में? ये बिल्कुल गलत हो गया। क्यों गलत हो गया? अगर आप इसको बेसिक से देखोगे, ध्यान से देखो बेसिक से, तो ये जो संख्या हमारे पास आएगा वो क्या आएगा, 221 एक्स प्लस तीस आएगा। बोला आएगा कि नहीं आएगा? अब हम इसको किससे डिवाइड करेंगे बताओ, 25 से। 25 से डिवाइड करोगे तो 221 25 से कट रहा है, नहीं कट रहा तो इसका शेषफल क्या बचेगा पता है? नहीं पता है। जब पता ही नहीं है, हाँ इसमें काट करके देखो तो ये तो इसका शेषफल 5 बचा। अब जब ये पता ही नहीं है कि आर क्या है तो आर में 5 जोड़ भी दोगे तो ये बात पता चल पाएगा क्या? नहीं चल पाएगा। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, कांट बी डिटरमाइंड, यानी आंसर हम लोग नहीं निकाल सकते हैं। बात आया समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए।
अब देखो ग्यारह बटे पचहत्तर को सात से विभाजित किया जाए तो शेषफल के रूप में कितना आएगा, शेषफल के रूप में कितना आएगा। चलिए अब यहां से हम लोग देखते हैं शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय देखते हैं, ठीक है। देखो जैसे ये ये भी क्वेश्चन हमारे पास है, पहले हम इस क्वेश्चन को बना लेते हैं, इस टाइप के सारे क्वेश्चन को पहले बना ही डाल लेते हैं। देखो हमारे पास क्या, दो सौ इक्कीस से विभाजित करने पर शेषफल चौसठ बचता है। दो सौ इक्कीस से विभाजित करने पर शेषफल हमारे पास क्या बचता है बताओ, चौसठ बचता है। कहा जा रहा है तेरह से विभाजित करने पर शेषफल, सबसे पहले चेक करेंगे तेरह से दो सौ इक्कीस कट रहा है, हाँ कट रहा है, इसका मतलब तेरह से डायरेक्ट हम काट देंगे, तेरह पचे पैंसठ, तेरह पचे पैंसठ का मतलब, तेरह पचे पैंसठ का मतलब हमारे पास हो जाएगा माइनस वन, यानी तेरह चौका बावन काट दोगे तो आंसर हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, बारह, ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा चार, ठीक है। क्या और क्वेश्चन है इस टाइप का देख लेते हैं। ग्यारह से विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा, नौ द्वारा विभाजित करने पर शेषफल क्या होगा, सत्रह से विभाजित किया जाता है शेषफल क्या होगा। चलिए अब आते हैं हम लोग यहाँ पर, अब आते हैं हम लोग यहाँ पर शेषफल प्रमेय पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, शेषफल प्रमेय। आप हेडिंग लगा लो शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय, ठीक है। रिमाइंडर थ्योरम हम लोग इसको इंग्लिश में बोलते हैं। तो यहां से शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए ध्यान से देखना। देखो शेषफल प्रमेय क्या होता है, जैसे तेईस है, तेईस को हम पांच से डिवाइड करते हैं, तेईस को पांच से डिवाइड करते हैं तो पांच चौका बीस, कट गया बीस, तो बचता क्या है बताओ, तीन शेषफल बचता है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, शेषफल। इसी को क्या बोलते हैं, शेषफल। लेकिन कभी कभी हम अपने सुविधा के लिए क्या करते हैं ना, जैसे हमारे पास तेईस लिखा हुआ है, तेईस में अगर पांच से डिवाइड करोगे, तेईस में पांच से डिवाइड करोगे तो बीस तक कट गया, बीस तक कटने के बाद शेषफल क्या बचा रह गया, तीन, तो लिखोगे तीन। पांच पचे होता है पच्चीस, पच्चीस भी कट जाता है, पच्चीस से तेईस क्या है बताओ, दो कम है। तो हम लोग क्या करते हैं, कभी कभी माइनस दो भी लिख देते हैं, शेषफल प्लस तीन भी लिख देते हैं, माइनस दो भी लिख देते हैं, लेकिन आंसर हमेशा क्या आता है बताओ, पॉजिटिव में आता है आंसर, इस बात को ख्याल रखना। अब सुनना, अगर हम कहीं भी माइनस में लिख देते हैं ना, तो माइनस को क्या करना है, प्लस करने के लिए, माइनस को प्लस करने के लिए हम क्या करते हैं, जिससे काट रहे हैं, जिससे डिवाइड कर रहे हैं, उसको इसमें ऐड कर देते हैं, उसको इसमें क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो पांच में से अगर दो को घटा दोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, ये हमारे पास आ जाएगा तीन। तो देखो बात हो गया कि नहीं बराबर।
मेरी मैं क्या कहना चाहता हूं, जैसे हमारे पास लिखा हुआ है, जैसे हमारे पास लिखा हुआ 170, 170 को अगर हम डिवाइड करते हैं 19 से, 170 को अगर हम डिवाइड डिवाइड करते हैं 119 से, तो 19 नमे 171 होता है। 171 तो कट जाएगा, लेकिन 171 से ये बताओ कितना कम है, बोलोगे सर ये एक कम है, यानी हम शेषफल के रूप में माइनस कर दिए, लेकिन माइनस हमारा आंसर कभी भी नहीं हो सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, जिससे काट रहे हैं ना, जिससे काट रहे हैं हम इसको इसमें ऐड कर देते हैं, इसमें ऐड कर देते हैं तो शेषफल हमारे पास क्या बच जाता है बताओ, 18। ये हमारा आंसर आ जाता है। ऐसा क्यों करते हैं, क्योंकि क्वेश्चन कभी कभार सुविधाजनक बनाने के लिए इस क्वेश्चन को ऐसे करना पड़ता है। ये हो गया हमारा पहला पॉइंट। क्या बात आ रहा समझ में। दूसरा पॉइंट देखो यहां पर ध्यान से, जैसे हमारे पास ये तेईस दिया हुआ, तेईस दिया हुआ है, तेईस के बाद फिर हमारे पास ये देखो अट्ठाईस दे दिया है, अट्ठाईस के बाद फिर हमारे पास ये मान के चलो कि ये हमारे पास उनतीस दे दिया, ठीक है। अब इसको या उनतीस दे दिया है और फिर एक और लिख लो यहाँ पर बत्तीस दे दिया है। अब इसको कहा क्या जा रहा है कि इसको जोड़ करके आप पांच से डिवाइड कीजिए तो शेषफल क्या बचेगा। हम क्या करते हैं ना, हम लोग क्या करने लग जाते हैं, सबको जोड़ने लग जाते हैं, जोड़ने लग जाते हैं, सबको जोड़ो, सबको जोड़ो, सबको जोड़ो, जोड़ करके तब पांच से डिवाइड करोगे तब पता चलता है कि शेषफल क्या होगा। तो इस चीज को ना करके हम क्या करते हैं, अलग अलग डिवाइड कर देते हैं। जैसे तेईस में पांच से डिवाइड करोगे तो क्या शेषफल बचेगा, बोलोगे सर तीन। अट्ठाईस में पांच से डिवाइड करोगे तो क्या शेषफल बचेगा, उल्टा शेषफल ले लो माइनस दो, अरे तीस कट जाएगा, माइनस दो सुविधा के लिए ले रहे हैं। इसी तरह से यहां पर बताओ, इसी तरह से अगर उनतीस में पांच से डिवाइड करोगे तो तीस कट जाता है तो ये क्या आ जाएगा माइनस वन, और बत्तीस में अगर डिवाइड करोगे तो शेषफल क्या बच जाएगा, दो बच जाएगा। बताओ हम क्या करते, तीन में से ये तीन देखो कट गया क्या, बोलोगे हाँ कट गया, सिर्फ क्या बचा रह गया बताओ दो, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। क्या बात आया समझ में। और यही चीज हम लोग क्या करते हैं, यही चीज हम लोग इसके मल्टीप्लीकेशन में भी करते हैं। जैसे ये हमारे पास तेईस दिया हुआ है, तेईस गुना अट्ठाईस दिया हुआ है, अट्ठाईस गुना उनतीस दिया हुआ है और उनतीस गुना क्या दिया हुआ, बत्तीस दिया हुआ। अब हम इसको अगर डिवाइड करने लग जाएंगे, डिवाइड करने लग जाएंगे पांच से, तो भी देखो कैसे लिखते हैं, पांच से डिवाइड करोगे तेईस को, सबको गुना तो करके तब पांच से डिवाइड करेंगे, ऐसा तो संभव है नहीं। पांच से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर क्या शेषफल बचेगा तीन, पांच से डिवाइड करोगे तो यहाँ पर क्या शेषफल बचेगा, या तो माइनस दो लिख लो या प्लस तीन लिख लो, कोई बात नहीं है, बात बराबर ही हो जाएगा। उनतीस में डिवाइड करोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा, और बत्तीस में अगर डिवाइड करोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। और बीच में मल्टीप्लीकेशन का साइन है, इसीलिए सब जगह क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब देखो दो इकाई दो, माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, दो इकाई दो, दो तिया छह, छह दूनी बारह। अब फाइनली हमारे पास रिमाइंडर क्या बच रहा है, बारह, लेकिन बारह पांच से छोटा है क्या, नहीं है। फिर इसमें पांच से डिवाइड कर दो, फिर पांच से डिवाइड कर दोगे तो शेषफल देखो हमारे पास क्या बच गया बताओ, अभी भी शेषफल हमारे पास क्या बच गया है, दो ही बच गया। तो उम्मीद करते हैं कि आपको बात आ गया होगा समझ में। बोलो क्लियर है, किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बोलो है क्या?
क्लियर हुआ बात? बात आ गया समझ में? इसी तरह से थोड़ा सा और भी आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ये बात तो आप सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये हमारा क्या था, शेषफल प्रमेय था। हालांकि शेषफल प्रमेय में, शेषफल प्रमेय में क्या होता है ना, तो सिर्फ आप इसको यहां तक ही नहीं छोड़ सकते हैं। ये तो छोटा छोटा क्वेश्चन है, हालांकि बहुत ज्यादा लेवल का क्वेश्चन आपसे इसमें, आप इसमें आशा नहीं कर सकते कि बहुत ज्यादा लेवल का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अब जैसा कि, जैसा कि एक सेकेंड रुक जाइए। अब देखो क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाएगा वो क्या पूछा जाएगा, मैं अगले पेज पर चलता हूं। कभी कभार बेस और पावर के रूप में क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। बेस और पावर के रूप में देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है। बेस और पावर के रूप में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो ऐसे पूछा जाता है, जैसे हमारे पास दे देगा, हमारे पास दे देगा, आ, मान के चलो कि ये हमारे पास दे दिया है बत्तीस, बत्तीस पर पावर दे दिया है बत्तीस और इसको डिवाइड करने के लिए कहा जा रहा है तैतीस से, ठीक है। इसी तरह से ये हमारे पास आ गया बत्तीस पर पावर है तैतीस, बत्तीस पर पावर तैतीस दे दो और इसको डिवाइड करने के लिए कहा जा रहा है तैतीस से। फिर देखो उल्टा लिख देते इस बार, जैसे सड़सठ पर पावर, सड़सठ पर पावर दे दिया है सड़सठ या अड़सठ और डिवाइड करने के लिए दे दिया है छियासठ से। सड़सठ पर पावर दे दिया है आपका सड़सठ और डिवाइड करने दे दिया है आपको छियासठ से। अब बताओ इस चारों संख्याओं में, चारों जो क्वेश्चन हमने लिखा है, इस चारों क्वेश्चन में क्या डिफरेंस है? तो बोलोगे सर इस चारों क्वेश्चन में जो आपका डिफरेंस नजर आ रहा है वो क्या नजर आ रहा है, ध्यान से देखिएगा सभी बच्चे। वो आपका जो चारों क्वेश्चन में डिफरेंस नजर आ रहा है वो क्या आ रहा है, ये जो क्वेश्चन है यहां पर क्या होता है ना कि अभी अगर हम इसको पूरा बेसिक से बनाए, हम बत्तीस को कितना बार गुना करेंगे, बोलोगे सर बत्तीस बार गुना करेंगे। बत्तीस को कितना बार गुना करेंगे, बोलोगे सर यहां पर तो बत्तीस बार गुना होगा। कितना बार गुना होगा, बत्तीस बार गुना होगा। पहले हम बेसिक समझा देते हैं, तब इसको डिवाइड किससे करेंगे, तैतीस से गुना करेंगे, तैतीस से डिवाइड करेंगे। तो तैतीस से डिवाइड करोगे, अभी अभी हमने आपको समझाया था ये माइनस एक आ जाएगा। तैतीस से डिवाइड करोगे फिर ये माइनस एक आ जाएगा। और इसी तरह से माइनस एक कितना बार गुना हो जाएगा, बोलोगे सर माइनस एक जो है ना ये बत्तीस बार गुना हो जाएगा। माइनस एक कितना बार गुना हो जाएगा, बत्तीस बार गुना हो जाएगा।
अब अगर माइनस एक बत्तीस बार गुना हो गया तो माइनस एक पर बत्तीस पावर लिख सकते कि नहीं लिख सकते, बोलोगे हाँ सर। और माइनस एक पर पावर अगर बत्तीस लिख सकते हैं तो अब यहां पर मैं आपको एक अलग से नोट लिखा रहा हूं, ध्यान से लिख लो इसको, ध्यान से इसको समझ लो। कभी भी माइनस एक पर पावर इवन आए, माइनस एक पर पावर अगर सम संख्या आए तो माइनस एक पर पावर सम संख्या अगर आएगा तो ये एक हो जाएगा, या नहीं तो माइनस एक पर पावर अगर विषम संख्या आए, विषम संख्या आ जाए तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, माइनस एक ही रह जाएगा। इस बात को आपको क्या करना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा, याद रखना पड़ेगा और याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखो इतना ज्यादा बेसिक में जाने का जरूरत नहीं था, फिर भी हम आपको समझाने के लिए हमने आपको समझा दिया। तो ये हमारे पास माइनस एक पर पावर बत्तीस है तो माइनस एक पर पावर इवन है, क्या ये वन हो जाएगा क्या? और वन तैतीस से छोटा है तो बोलोगे हाँ सर आंसर हो जाएगा इसका एक, बात खत्म, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक, बात खत्म। इसी तरह से अब देखो इसका तो हमने बेसिक समझा दिया, लेकिन आपको ऐसे नहीं लिखना है, क्या करना है, ये जो हमारे पास बत्तीस है ना, इस बत्तीस में डायरेक्ट तैतीस से भाग लगा दो। बत्तीस में तैतीस से भाग लगाओगे तो क्या माइनस एक आएगा क्या, बोलोगे हाँ सर। और माइनस एक पर पावर क्या रह जाएगा, बत्तीस ही रह जाएगा, जो डायरेक्ट हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। यहां पर देखो जैसे इस क्वेश्चन को बताते हैं, तैतीस से अगर डिवाइड करोगे बत्तीस में तो माइनस एक आएगा, और माइनस एक पर पावर इस बार क्या रह गया बताओ, तैतीस, और तैतीस क्या है, एक विषम संख्या। अगर तैतीस एक विषम संख्या है तो बताओ क्या हमारे पास, क्या हमारे पास शेषफल माइनस एक आएगा क्या? और अभी अभी हमने आपको समझाया कि अगर शेषफल माइनस में आ गया तो जिससे डिवाइड कर रहे हैं ना उसको ऐड कर देते इसमें, तो तैतीस जैसे ही आप इसको ऐड कर दोगे तो आंसर जो आपका आ जाएगा वो क्या आ जाएगा बताओ, बोलोगे सर ये बत्तीस आ जाएगा आंसर। ये हमारा क्या आ जाएगा बोलोगे सर बत्तीस आंसर आ जाएगा, ठीक है। हम इस इसके जगह पे एक और एग्जाम्पल लिखते हैं, आपको ध्यान से देखिएगा सभी बच्चे, एक और एग्जाम्पल लिखते हैं, दूसरा दूसरा क्वेश्चन देकर के एक और एग्जाम्पल लिखते हैं। जैसे हमारे पास सड़सठ लिखा हुआ, सड़सठ पर पावर है सड़सठ, डिवाइड करोगे अड़सठ से, और सड़सठ पर पावर दिया हुआ अड़सठ और डिवाइड करोगे अड़सठ से, तो इस कंडीशन में बताइए इसका उत्तर क्या होगा। तो बोलोगे सर इसका उत्तर तो बिल्कुल आसान है। क्या आसान है, हम अड़सठ से क्या करेंगे, डायरेक्ट सड़सठ में डिवाइड कर देंगे। हमारे पास माइनस वन आ गया और माइनस वन पर पावर अगर सड़सठ आ जाता है तो बताओ क्या माइनस वन पर पावर अगर सड़सठ आ जाता है, माइनस वन पर पावर अगर हमारे पास सड़सठ आ गया तो इसका मतलब है कि माइनस वन पर पावर ये ऑड हो गया, और ऑड होने का मतलब है ये माइनस वन हो जाएगा, और माइनस वन अगर हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, अड़सठ इसमें जोड़ देंगे, अड़सठ जोड़ देंगे तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सड़सठ। जब एक बार आप कॉन्सेप्ट समझ जाते हैं ना तो इतना लिखने का भी जरूरत नहीं। माइनस एक पर पावर, माइनस एक पर पावर सड़सठ यानी ऑड है तो माइनस एक ही आएगा, माइनस एक अड़सठ से घटाओगे डायरेक्ट आंसर सड़सठ लिख दोगे। यहां पर बताओ क्या हो जाएगा, सड़सठ में अड़सठ से डिवाइड करोगे माइनस एक आएगा, और माइनस एक पर पावर अगर हम लोग यहाँ पर ऑड नंबर लिखते हैं क्या ये हमारे पास एक ही आ जाएगा आंसर, क्या बोलोगे हाँ सर, ठीक है।
कोई दिक्कत नहीं है। अभी हमने आपको जो अभी जो हमने मिटाया था, एक और दो और एग्जाम्पल लिख लो। जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन आ गया, जैसे इस बार उल्टा क्वेश्चन आ गया, अड़सठ पर पावर सड़सठ, अब बट्टे आ गया है सड़सठ, और अड़सठ पर पावर अड़सठ, अब बट्टे आ गया है सड़सठ। देखो यहां पर मेरी बातों को ध्यान से समझना। हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन को बनाने के लिए, वही चीज करेंगे, वही चीज करेंगे। क्या करेंगे, देखो सड़सठ में से अड़सठ को डिवाइड करते हैं, एक आ गया, और एक पर पावर सड़सठ हमारे पास क्या हो जाएगा, एक ही हो जाएगा। एक पर कुछ भी पावर रहे एक ही हो जाएगा। सेम चीज यहां भी हो जाएगा, सड़सठ से अगर अड़सठ में डिवाइड करोगे तो एक आएगा, और एक पर पावर अगर अड़सठ करोगे तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, एक ही आ जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा बताओ, एक। बोलो बात हो गया क्लियर। अब कभी कभार क्या होता है ना, कभी कभार क्वेश्चन जो है, कभी कभार जो क्वेश्चन आपको मिल जाएगा वो मिल जाएगा, इस तरह का क्वेश्चन नहीं मिलेगा। देखो कभी कभार क्या मिल जाता है क्वेश्चन, मैं आपको यहां पर दिखाता हूं, मैं आपको यहां पर क्वेश्चन को समझाता हूं, समझने का सभी बच्चे कोशिश करेंगे। जैसे ये हमारे पास क्वेश्चन आ गया, ये हमारे पास क्वेश्चन आ गया, दो पर पावर लिखा हुआ है, दो पर पावर लिखा हुआ है सोलह, दो पर पावर सोलह, और इसको क्वेश्चन में दे दिया है पांच से डिवाइड करने के लिए, पांच से डिवाइड करने के लिए। तो क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? अब बोलोगे सर यहां पर तो एक कम है ही नहीं, लेकिन हमें तो पता है कि जब जब पांच से पांच से एक छोटा चार होता है, यानी तो पांच से एक बड़ा क्या होता है, छह होता है। अगर हम या तो इस इस ये जो ऊपर में लिखा हुआ है या तो इसको चार के रूप में लिख दें या तो छह के रूप में लिख दें, तो क्वेश्चन हमारा क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। हम क्या करते हैं, क्या हमें पता है चार के रूप में लिखने के लिए क्या दो का स्क्वायर अगर कर देंगे तो लिखा जा सकता है, बोलोगे हाँ। और यहां पर पावर हमारे पास क्या है, सोलह है। अगर हम स्क्वायर लिखते हैं तो ऊपर में पावर क्या बच जाएगा, बोलोगे सर आठ पावर बच जाएगा। क्या पावर बच जाएगा, बोलोगे सर आठ पावर बच जाएगा। क्या पावर बच गया, आठ पावर बच गया। अरे आठ दूनी क्या हो जाता है, सोलह हो जाता है ना जी। तो दो पर पावर सोलह को ही क्या हम दो पर पावर दो पर पावर आठ लिख सकते हैं, बोलोगे हाँ। अब यहां पर हमारे पास क्या है, पांच है। पांच से अगर हम चार में डिवाइड करते हैं तो पांच से चार में डिवाइड करते हैं तो क्या आएगा बताओ, माइनस वन आएगा। और माइनस वन आया हुआ है और ऊपर में हमारे पास क्या है बताओ, पावर आठ है। तो ऊपर में इवन पावर हो गया तो माइनस वन पर पावर इवन हमारे पास क्या आ जाएगा, बोलोगे सर एक हो जाएगा। माइनस वन पर पावर इवन क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। बोलो ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे हमारे पास ये संख्या लिखा हुआ, जैसे लिखा हुआ दो पर पावर है चौदह और हम इसको पांच से डिवाइड करते हैं, पांच से डिवाइड करते हैं, फिर से हम इसको चार बनाएंगे, फिर से हम इसको चार बनाएंगे। क्या दो पर पावर दो पर पावर दो पर पावर सात लिख सकते हैं क्या, बोलोगे हाँ सर लिख सकते हैं। और इसको डिवाइड किससे करेंगे, पांच से। अब हम बताओ क्या करेंगे, अब हम इस चार में पांच से डिवाइड करेंगे तो शेषफल हमारे पास क्या आया, माइनस वन, लेकिन पावर क्या रह जाएगा, पावर हमारे पास सात रह जाएगा। सात एक ऑड नंबर है इसलिए हमारे पास क्या आ गया, ये माइनस वन आ गया। बोलो आ गया, माइनस वन पर पावर विषम संख्या रहे तो ये माइनस वन आ जाएगा, और जिससे डिवाइड कर रहे हैं ना उसको इसमें ऐड कर देंगे, पांच इसमें ऐड कर देंगे तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा वो क्या आ जाएगा बताओ, चार आ जाएगा।
बात क्लियर। एक और क्वेश्चन देते हैं, इस बार देखो यहां पर क्वेश्चन जो हम दे रहे हैं, इस बार क्वेश्चन हम दे रहे हैं यहां पर, जैसे इस बार है दो पर पावर इकतीस, दो पर पावर क्या दे देते हैं हम इस बार इकतीस, और इसको इस बार बोलते हैं सर पांच से आप डिवाइड करके बताइए, पांच से आप डिवाइड करके बताइए। पांच से अगर आपको डिवाइड करना है दो पर पावर इकतीस में पांच से अगर डिवाइड करना है तो बताइए शेषफल क्या होगा। अब हम इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे? अब तो यहां से चौदह में से तो हम दो काट रहे थे, सोलह में से तो दो काट रहे थे, इकतीस में से तो दो नहीं कटेगा, नहीं कटेगा तो भी इसके लिए क्या है, तो भी इसके लिए क्या है हमारे पास जवाब है। क्या जवाब है? तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं दो पर पावर तीस, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं बताओ, दो पर पावर तीस, दो पर पावर तीस गुना क्या दो पर पावर एक। बोलोगे जी। ए पर पावर, ए पर पावर अगर एम रहे और बी पर, ए पर पावर अगर एन रहे तो बेस अगर सेम रहता है तो पावर क्या हो जाता है, जुट जाता है। तो जब पावर को जोड़ सकते हैं तो क्या हम इसको उल्टा भी लिख सकते हैं क्या, अलग अलग करके गुना में? बोलोगे हाँ सर इसको उल्टा भी लिख सकते हैं। तो जहां पर दो पर पावर इकतीस है उसको क्या दो पर पावर तीस गुना दो पर पावर एक भी लिख सकते हैं? तो बोलोगे हाँ सर लिख सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल लिख सकते हैं। क्या किसी प्रकार का किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो रहा है क्या? बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। बोलो ठीक है। अब सुनो, अब सुनो मेरी बात को। अभी जो हमारे पास है ये हमारे पास है दो पर पावर तीस, ये हमारे पास क्या है दो पर पावर तीस। क्या दो पर पावर तीस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्या, दो का स्क्वायर पर पावर पंद्रह? बोलोगे जी सर लिख सकते हैं। और गुना क्या हो जाएगा, बोलोगे सर दो, अब बट्टे क्या हो जाएगा, बोलोगे सर पांच। ठीक है, बना डालते हैं। अब देखो पांच से अगर चार में डिवाइड करोगे तो माइनस एक आएगा, माइनस एक पर पावर ऑड है तो माइनस एक पर पावर अगर ऑड है तो ये माइनस एक रह गया, और यहां पर दो भी है तो दो पांच से छोटा है तो दो से गुना कर दो, तो क्या हो जाएगा माइनस एक में अगर दो से गुना कर दोगे तो ये आपके पास आ जाएगा माइनस दो। लेकिन हमने अभी अभी बताया माइनस में रिमाइंडर नहीं लिखते हैं, जिससे डिवाइड कर रहे उसको इसमें ऐड कर दो। ऐड कर दोगे तो आंसर क्या आ जाएगा, बोलोगे सर तीन आ जाएगा। एक और एग्जाम्पल लेकर के हम आपको समझाते हैं, नेक्स्ट पेज पर एक और एग्जाम्पल लेकर के समझाते हैं। जैसे हमारे पास लिखा हुआ है दो पर पावर लिखा हुआ है, दो पर पावर लिखा हुआ है तिरसठ, दो पर पावर लिखा हुआ है तिरसठ, और इसको डिवाइड करना है किससे, पांच से। इसको डिवाइड करना है पांच से, या इस बार पांच को हटा डालते हैं, दो पर पावर तिरसठ को भी हटा डालते हैं, दो पर पावर तिरसठ के जगह पे लिख देते हैं दो पर पावर पैंसठ, और इस बार डिवाइड करना है किससे, नौ से।
तो बताओ इस क्वेश्चन को अब कैसे सॉल्व करेंगे? तो इस क्वेश्चन को देखो कैसे सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखना। यहाँ पर इस बार जब 9 से काट रहे हैं तो 9 से पहले कौन कौन सा संख्या है? 9 से पहले या तो 8 है या तो हमारे पास 9 से बड़ा क्या है, 10 है। क्या हम दो पर पावर, दो पर पावर कुछ किसी भी चीज को क्या 8 लिख सकते हैं? हाँ लिख सकते हैं। यहां पर 2 पर पावर अगर 3 रहता तब ना 8 लिखते, और 3 हम 65 में से काट पाएंगे? नहीं काट पाएंगे। तो 3 किससे काट पाएंगे? बोलेंगे सर 63 से काट सकते हैं। यानी आप 2 पर पावर 63 लिख सकते हैं और 2 पर पावर क्या लिख सकते हैं, 2 लिख सकते हैं। और इसको डिवाइड किससे करेंगे बताओ? 9 से करेंगे। फिर सुनो, 2 पर पावर 63 को क्या लिख सकते हैं? 2 पर पावर 3 पर पावर 21, बोलो लिख सकते हैं। और ये 2 पर पावर 2 अभी भी बचा हुआ जिसको हम लोग 4 लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। बटे क्या आ गया है 9। अब ये बात बताओ, ये जो 2 पर पावर 3 है ये हमारे पास 8 आ गया। 8 में अगर 9 से डिवाइड करोगे तो माइनस वन आएगा, और माइनस वन पर पावर अगर 21 लिखोगे, माइनस वन पर पावर अगर 21 लिखोगे तो माइनस वन पर पावर ऑड नंबर होता है माइनस वन के ही। यहां पर माइनस वन आ गया इसको काटने पे, और यहाँ पे 4 हमारे पास बचा हुआ, तो 4 से गुना कर दोगे क्या ये हमारे पास माइनस फोर हो जाएगा? बोलोगे हाँ। और हमने बार बार बताया है कि माइनस में कभी भी उत्तर नहीं देते हैं, तो क्या करना है, जिससे डिवाइड कर रहे हैं उसको जोड़ देते हैं। तो जोड़ दोगे तो आंसर क्या आ जाएगा? बोलोगे सर प्लस पांच। आंसर आपका क्या आ जाएगा? प्लस पांच। क्लियर? क्या कॉन्सेप्ट क्लियर हो पा रहा है क्या बताओ सभी बच्चे, क्या कॉन्सेप्ट क्लियर हो पा रहा है? चलिए उम्मीद करते हैं कि बातें आपके बिल्कुल समझ में आ रही होंगी, ठीक है। अब ध्यान से समझना, अब यहां पर ध्यान से समझना, मैं आपको एक और चीज बता रहा हूं, मैं आपको एक और चीज बता रहा हूं। यहां पर एक और लिख लो, फर्मेट थ्योरम। हालांकि बहुत ज्यादा डीप में हमें घुसने का जरूरत नहीं है, बट एक फर्मेट थ्योरम से आपको मैं समझा देता हूं। फर्मेट्स, अब देखो ये जो हमारे पास फर्मेट्स थ्योरम है, ये जो हमारे पास फर्मेट्स थ्योरम है, इसको हम लोग समझते हैं, ध्यानपूर्वक समझिए, ध्यानपूर्वक समझिए सभी बच्चे। फर्मेट थ्योरम क्या कहता है? फर्मेट थ्योरम भाई साहब कहता है, फर्मेट थ्योरम के अनुसार एक बात सबसे पहले याद रखना, फर्मेट थ्योरम के अनुसार यहां पर जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। अगर ऊपर में एन दिया रहे, ऊपर में एन दिया रहे और इसको डिवाइड कर रहे एक प्राइम नंबर से, ये हर है, ये ऊपर वाला क्या है, अंश है, ऊपर वाला क्या है, अंश है, ठीक है, और नीचे वाला हमारे पास क्या है, हर है। तो ऊपर वाला अंश है, नीचे वाला हमारे पास क्या है, हर है।
लेकिन हर क्या होना चाहिए ना, हर मस्ट बी ए को प्राइम, सॉरी हर must be a prime number, यह एक अभाज्य संख्या होना चाहिए। यह एक क्या होना चाहिए, अभाज्य संख्या होना चाहिए। यह एक क्या होना चाहिए बताओ, अभाज्य संख्या होना ही चाहिए। तो याद रखना हमेशा इस चीज को, अगर यहां पर कोई संख्या है, नीचे में प्राइम नंबर है और इसके पावर में इससे एक कम है, इस प्राइम नंबर से एक कम है, तो हमेशा जो इसका शेषफल आएगा, हमेशा जो इसका शेषफल आएगा वो हमेशा शेषफल क्या आएगा बताओ, एक आएगा। हमेशा जो शेषफल इसका आएगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, एक आएगा। इसको याद रखना, इसको याद रखना, इसको याद रखना। उम्मीद करते हैं कि बातें आपके समझ में बिल्कुल सही तरीके से आ रही होंगी। हम यहां पर एक एग्जाम्पल लेकर के आपको समझाते हैं, ध्यान से देखो, एग्जाम्पल लेकर के समझाएंगे, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। एक बात और याद रखना, एक बात और याद रखना, जब नीचे वाला एक अभाज्य संख्या होगा, जब नीचे वाला एक अभाज्य संख्या होगा तो ये दोनों को प्राइम नंबर होगा ही होगा। अंश और हर क्या होगा, को प्राइम नंबर होगा। जैसे सात पर पावर हमारे पास जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है बारह, सात पर पावर क्या लिखा हुआ है, बारह। सात पर पावर मैं लिखता हूं यहां पर बारह और डिवाइड कर देता हूं किससे, तेरह से। डिवाइड किससे कर देता हूं, तेरह से। क्या नीचे वाला जो है, नीचे वाला जो नंबर है, नीचे वाला जो हमारे पास बारह तेरह क्या नंबर है, तेरह, तेरह का फॉर्मेट नंबर क्या होता है, सुनो मेरी बात को, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। सात पर पावर बारह को तेरह से डिवाइड करोगे तो इसका शेषफल हमारे पास सबसे पहले क्या आएगा, बोलोगे सर शेषफल इसका हमारे पास एक आ जाएगा। शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा बताओ, एक आ जाएगा। इसी तरह से अगर हमारे पास लिखा हुआ है, अगर हमारे पास लिखा हुआ बाईस पर पावर अट्ठाईस, बाईस पर पावर अट्ठाईस और इसको डिवाइड करोगे किससे, उनतीस से, तो भी इसका शेषफल क्या आएगा, बोलोगे सर इसको तो देखते हुए ही आंसर लिख देंगे, सर ये एक आएगा। इसका आंसर क्या आएगा, एक आएगा। लेकिन लेकिन अब यहां पर देखो मेरी बात को ध्यान से समझना, ये तो आप सर देख करके सर अचानक से आंसर फटाक से लिख दिए, कोई दिक्कत है नहीं, बड़ा बढ़िया काम किए सर आप। अब ये बताइए भाई साहब, आप ये बताइए भाई साहब, अगर सात पर पावर लिखा हुआ हमारे पास, सात पर पावर हमारे पास लिखा हुआ पच्चीस और नीचे में तेरह से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या होगा? सर आपने तो बताया था कि सात पर पावर बारह जो होता है, सात पर पावर बारह जो होता है उसको अगर हम तेरह से डिवाइड करें, ये एक प्राइम नंबर होना चाहिए और पावर प्राइम नंबर से पक्का एक कम होना चाहिए, तब तो आप इसको सर आंसर ले पा रहे हैं। लेकिन इस बार तो ये देखिए पक्का एक कम नहीं है, पक्का एक कम नहीं है, तो सर क्या करें, क्या करें भाई साहब, हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे वो आपको समझाते हैं। क्या हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, सात पर पावर बारह गुना सात पर पावर बारह और गुना सात पर पावर एक, बोलो लिख सकते हैं क्या? बोलोगे जी सर लिख दीजिए, लिख दीजिए, लिख दें।
अब बताओ सात पर पावर बारह को अगर हम तेरह से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा, एक। सात पर पावर बारह को अगर तेरह से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा, एक। और सात पर पावर एक को अगर तेरह से डिवाइड करेंगे तो भी शेषफल क्या आएगा, सात। तो सात इकाई सात इकाई सात, तो जो आंसर हमारा आ जाएगा वो क्या आ जाएगा सर जी, ये सात आ जाएगा। लेकिन सर अगर ये सात पर पावर पच्चीस है, सात पर पावर पच्चीस है, तब तो बड़ा आसानी से सात पर पावर बारह, सात पर पावर बारह, सात पर पावर बारह लिख पा रहे हैं। लेकिन सर सात पर पावर अगर एक सौ बाईस रहे तब तेरह से डिवाइड करेंगे सर तो कितना हम लिखते रहेंगे, सात पर पावर बारह गुना सात पर पावर बारह गुना सात पर पावर बारह। तो इसी चीज से बचने के लिए फर्मेट भाई साहब ने क्या किया है, एक बहुत ही बढ़िया सा थ्योरम दिया है जिसको कहा गया है फर्मेट्स थ्योरम। क्या कहा गया है इसको, फर्मेट्स थ्योरम। क्या कहा गया इसको बताओ, फर्मेट्स थ्योरम। ठीक है, अब हम इस थ्योरम के बारे में थोड़ा सा चर्चा करते हैं, ध्यान से सभी बच्चे ध्यान से समझेंगे। फर्मेट्स थ्योरम के बारे में हम यहां पर चर्चा करते हैं, हालांकि पिछले पेज में हमने फर्मेट्स थ्योरम लिख दिया है। फर्मेट्स थ्योरम समझो और मेरी बात को समझो। फर्मेट भाई साहब ने कहा कि सर ये है सात पर पावर पच्चीस और ये यहां पर हमारे पास क्या है तेरह। फर्मेट भाई साहब ने कहा कि नीचे में प्राइम नंबर होना अति आवश्यक है। अब तेरह का तेरह का तेरह का एक फर्मेट नंबर होगा और उस तेरह का जो एक फर्मेट नंबर होगा, उस तेरह का जो एक फर्मेट नंबर होगा वो पक्का एक कम होगा बारह। अरे पक्का एक कम क्यों होगा फर्मेट भाई, बाद में बताएंगे जब हमारे नाना आएंगे यूलर भाई साहब, तो यूलर भाई साहब समझाएंगे आपको एक कम क्यों होगा। पहले हम फर्मेट है, मेरा नाम फर्मेट है, हम बोलेंगे कि मेरा जो फर्मेट नंबर होगा, हम प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या है, मेरा जो फर्मेट नंबर होगा वो एक कम होगा, होगा तो होगा मान लो तुम, ठीक है। हम यहां से क्या करेंगे, इस बारह से ये फर्मेट भाई साहब बोला कि इसका एक फर्मेट नंबर होगा बारह। उसके बाद हम भाई साहब क्या करेंगे, ये जो हमारे पास पच्चीस दिया हुआ है, ये जो हमारे पास पच्चीस दिया हुआ है, इस पावर में, इस पावर में हम इस फर्मेट नंबर से कर देंगे डिवाइड। फर्मेट नंबर से क्या कर देंगे, डिवाइड। पावर में जब पच्चीस में, पच्चीस में जब आप बारह से डिवाइड कर देंगे तो शेष फल क्या आया, बोलोगे सर शेष फल तो एक आया, एक आया, एक आया। अब हम इस एक को क्या करेंगे, ये जो सात है ना भाई साहब, जहां पच्चीस दिख रहा था अब शेषफल एक दिखेगा, यानी अब ये क्वेश्चन ऐसा दिखेगा, सात पर पावर एक बट्टे तेरह ऐसा दिखेगा। तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा, सात में तेरह से डिवाइड करोगे तो खुद सात ही आ जाएगा। क्या बोलोगे, हाँ सर सात ही आ जाएगा, बात खत्म।
अब यहां पर फिर से देखो एक क्वेश्चन जो हमने अभी लिया था, सात पर पावर हमने लिख दिया 122, हमने क्या लिख दिया 122। अब बटे क्या करेंगे 13, 13 का जो फॉर्मेट नंबर होगा, 13 का जो फॉर्मेट नंबर होगा वो पक्का क्या कम होगा वो तो बताओ। बोलोगे सर फॉर्मेट भाई साहब कह के मर गए और इसने कह दिया था कि सर 12 होगा। हम इस 12 से क्या करेंगे 122 में करेंगे डिवाइड, 12 से इसके पावर में करेंगे डिवाइड। तो 12 से अगर हम पावर में डिवाइड करते हैं तो हमारे पास शेषफल क्या बचता है, हमारे पास शेषफल बचता है 2। अब हम क्या करेंगे, जो जहां पर 122 नजर आ रहा था ना, अब वहां पर 2 नजर आएगा, यानी अब ये क्वेश्चन कुछ ऐसा नजर आएगा, 7 का स्क्वायर बटे 13, 7 का स्क्वायर बटे क्या नजर आएगा 13। सात सत्ते सर जी होता है उनचास, सात सत्ते क्या होता है उनचास, सात सत्ते क्या होता है उनचास, उनचास में 13 से भाग लगा देंगे सर जी शेषफल आ जाएगा 10, सर जी शेषफल क्या आ जाएगा 10 आंसर। क्या मेरा बात समझ पाया हो क्या? तो यूलर सिस्टम, यूलर थ्योरम आपको पढ़ना जरूरी बिल्कुल नहीं है, फर्मेट थ्योरम तक भी आप पढ़ लिए तो भी ये आपका काम बन जाएगा। चलिए आते हैं और कुछ क्वेश्चन को अब हम लोग यहां से देख लेते हैं। जैसे हमारे पास सबसे पहले तो देखो कुछ क्वेश्चन जो पीछे छूटा था, देखो जैसे ये हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ, क्वेश्चन दिया हुआ देखो ध्यान से। अब अगर ये क्वेश्चन दिया हुआ तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि दो पर पावर, दो पर पावर जो 125 है, दो पर पावर जो 125 है, हमें इसको करना है 11 से डिवाइड। क्या करना है 11 से डिवाइड। भाई साहब हम करके दिखा दे, बोलोगे सर ये तो फर्मेट थ्योरम पे बन जाएगा। बोलोगे हाँ सर, क्यों? क्योंकि नीचे में क्या है एक प्राइम नंबर है। 11 का जो फॉर्मेट नंबर हो जाएगा, 11 का जो फॉर्मेट नंबर हो जाएगा, प्राइम नंबर का फॉर्मेट नंबर जस्ट एक कम होता है 10। अब इस 10 का काम क्या है भाई साहब, 125 में डिवाइड कर देना। अगर 125 में हम 10 से डिवाइड कर देंगे तो शेषफल क्या बच जाएगा, बोलोगे सर 5 बच जाएगा। यानी क्वेश्चन अब हमें ऐसा दिखेगा, जहां 125 नजर आ रहा था वहां हमें 5 दिखेगा, यानी 2 पर पावर सर जी 5 और बटे क्या कर दीजिए 11। 2 पर पावर 5 का मतलब होता है सर जी 32, और 32 में अगर आप 11 से डिवाइड कर देंगे तो 11 दूनी 22 होता है, शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा 10। बात खत्म, शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा 10। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ। ये आपको बनाना है होमवर्क के रूप में, ये तो हमने आपको बता ही दिया था, हालांकि फिर भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ होमवर्क के रूप में। नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या कह रहा है।
चल चला चल चल चला चल चल चला चल, तेरा राही रास्ता छोड़े हो, चल चला चल। ग्यारह पर पावर लिख दो पचहत्तर, डिवाइड कर दो सात से। क्वेश्चन बोला सात से विभाजित करने पर क्या शेषफल बचेगा। यहां पर हम लगाएंगे बाइनोमियल। बाइनोमियल का मतलब है अंश को छोटा करना, अंश के बेस को छोटा करना, और फॉर्मेट लगाने का मतलब है पावर को छोटा करना। तो जब ग्यारह में सात से डिवाइड करोगे तो शेषफल आएगा चार। अब चार पर पावर क्या हो जाएगा पचहत्तर बटे सात। फिर लगा देंगे फॉर्मेट थ्योरम। अब लगा दो यहां से फॉर्मेट नंबर सात का। फॉर्मेट नंबर सात एक प्राइम नंबर है, फॉर्मेट नंबर इससे पक्का एक कम होगा छह। छह से क्या करोगे पचहत्तर में डिवाइड कर दोगे, छह से पचहत्तर में डिवाइड कर दोगे पावर में, तो जो शेषफल बचेगा बारह छह के बहत्तर, शेषफल बचा तीन। अब जहां पर आपको पचहत्तर नजर आ रहा वहां पर तीन नजर आएगा, यानी क्वेश्चन ऐसा नजर आएगा चार पर पावर तीन बटे सात, चार चौका सोलह चौका चौसठ, चौसठ बटे कर दोगे सात, चौसठ बटे सात कर दोगे तो जो शेषफल आएगा वो आपका क्या आ जाएगा एक, option number A. Option number क्या आ गया बताओ ए। आप इसमें फॉर्मेट लगा भी सकते हो, बिना फॉर्मेट का भी आप इस क्वेश्चन को बना सकते हो। बिना फॉर्मेट का अगर आपको ये क्वेश्चन बनाना है तो पहले तो ये तो हम बाइनोमियल लगा दिए, तो क्या बच गया हमारे पास, ये बच गया हमारे पास चार पर पावर पचहत्तर बटे सात। अब हमें क्या करना है ना, एक ऐसा संख्या चूज करना जो सात से डिवाइड करने पर आ, या तो एक कम आए या तो एक ज्यादा आए। चार चौका सोलह चौका चौसठ होता है, तो क्या पचहत्तर को क्या हम लोग चार पर पावर तीन पर पावर पच्चीस भी लिख सकते हैं क्या? बोलोगे हाँ सर लिख सकते हैं। और किससे डिवाइड करेंगे सात से। चार चौका सोलह चौका क्या हो गया बताओ, ये चौसठ। चार चौका सोलह चौका क्या हो गया चौसठ। चौसठ में अगर हम सात से डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा एक, और एक पर पावर पच्चीस क्या रह जाएगा, बोलोगे सर एक ही तो रह जाएगा। अगला क्वेश्चन, ये तो ये तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन हो गया। पैंसठ है, पैंसठ है और ये निन्यानवे, बोला जा रहा है ग्यारह से डिवाइड करना है, इसको सीधा सीधा ग्यारह से डिवाइड करो। ग्यारह पचे पचपन दस बच गया, ग्यारह में निन्यानवे फिर दस बच गया, और ग्यारह में निन्यानवे फिर दस बच गया, तो शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा दस। तो इसको तो सीधा सीधा काट करके देख लोगे, ठीक है। नौ द्वारा विभाजित किया जाता तो शेषफल, क्या नौ द्वारा विभाजित किया जाता तो शेषफल निकालने का तरीका हमने बताया क्या? इसको पूरा पूरा नौ से डिवाइड मत कर लेने लग जाना, समझे, फालतू का टाइम पास नहीं करना। क्या करना है, हमने आपको बताया था नौ से डिविजिबिलिटी के रूल में, हमने आपको बताया था नौ से डिविजिबिलिटी के रूल में आपको क्या करना है, इसके सम ऑफ डिजिट को चेक कर लेना। सात चार ग्यारह, ग्यारह एक बारह, बारह जीरो बारह, और इस बारह को भी एक प्लस दो मिलकर के क्या लिख दोगे बताओ तीन। आंसर क्या आ जाएगा बताओ तीन आंसर। अरे बात आ रहा समझ में?
क्या कहा था, क्या कहा था हमने? हमने कहा था कि भाई साहब आपको क्या करना है, इसके डिजिट का सम निकाल लेना है। इसके डिजिट का क्या करना है बताइए, सम निकाल लेना है। जब इसके डिजिट का सम निकालना शुरू कर दोगे तो फिर आसानी से आंसर आ जाएगा। नौ वाले में और तीन वाले में, ये दोनों ही चीज हमने आपको बताया। जब किसी संख्या को सत्रह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल छह प्राप्त होता है। जब उसी संख्या के वर्ग को सत्रह से विभाजित किया जाता है, जब किसी संख्या को, जब किसी संख्या को जैसे n को अगर हम सत्रह से विभाजित करें, n को अगर सत्रह से विभाजित करें तो शेषफल हमारे पास क्या बचता है, छह बचता है। तो क्वेश्चन कह रहा है अगर इसी संख्या के वर्ग को सत्रह से विभाजित किया जाए, वर्ग को सत्रह से विभाजित करने का मतलब है n गुना n बटे क्या हो जाएगा सत्रह। अब सत्रह से n में डिवाइड करो तो यहां पर तो पता है कि n में डिवाइड करने पर छह शेषफल बचता है, इस n में भी डिवाइड करोगे तो छह ही शेषफल बचेगा। अब छह को छह से गुना करोगे तो छह गुना छह क्या हो गया है छत्तीस। अब छत्तीस को फिर सत्रह से डिवाइड कर दो, सत्रह दूनी चौंतीस, शेषफल हमारे पास क्या आ जाएगा दो। वह तब तक डिवाइड करना है जब तक जिससे काट रहे उससे छोटा ना आ जाए। अब छत्तीस तो सत्रह से बड़ा हो गया ना, सत्रह दूनी चौंतीस, शेषफल क्या बच जाएगा बताओ, दो बच जाएगा। बोलो क्लियर है, बढ़े आगे। नेक्स्ट, जब किसी संख्या को तेरह से विभाजित किया जाता है तो शेषफल छह प्राप्त होता है। उसी संख्या के वर्ग को तेरह से विभाजित करना है तो छह है शेषफल, तो छह का स्क्वायर लिख दो, छह गुना छह छत्तीस, छत्तीस को फिर तेरह से डिवाइड कर दो, तेरह दूनी छब्बीस, क्या शेषफल हमारे पास दस बच जाएगा क्या? पिछला क्वेश्चन के तरह बना दिए हम लोग इसको। पैंतालीस से विभाजित किया जाता है तो शेषफल दो बचता है, उसी संख्या को पंद्रह से विभाजित। क्या अभी अभी हमने इसका कॉन्सेप्ट समझाया था क्या? पैंतालीस से विभाजित करने पर शेषफल दो बचता है, तो पंद्रह से विभाजित करने पर शेषफल क्या बचता है? पंद्रह से विभाजित करने पर शेषफल यहाँ पर पैंतालीस कट रहा है क्या पंद्रह से? बोलोगे हाँ, तो पंद्रह से डायरेक्ट किसमें डिवाइड कर दोगे, दो में डिवाइड कर दोगे। आंसर आपके पास क्या आ जाएगा बताओ, दो आ जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। ऑप्शन नंबर तीन। एक संख्या को 931 से विभाजित किया जाता है तो एक सौ संतानवे शेषफल आता है। 931 से अगर विभाजित किया जाता है तो क्या शेषफल आता है? बोलोगे सर एक सौ संतानवे शेषफल आता है। तो उनचास से विभाजित करने पर, उनचास से विभाजित करने पर शेषफल क्या आता है? याद रखना एक चीज, कभी भी अगर इस तरह का क्वेश्चन पूछता है ना तो ये बात पक्का होता है, ऑप्शन में अगर कहीं भी सी एंड डी नहीं लिखा हुआ, कांट बी डिटरमाइन नहीं लिखा हुआ, इसका मतलब 931 पक्का उनचास से कटेगा ही कटेगा, काट करके देख लेना। डायरेक्ट आपको क्या करना है, इसी में सॉल्व कर लेना है। तो एक सौ संतानवे को अगर उनचास से डिवाइड करोगे, उनचास दूनी होता है एक सौ अंठानवे, सॉरी उनचास दूनी होता है अंठानवे, और अंठानवे का भी डबल जो हो जाता है वो हो जाता है एक सौ छियानवे, यानी उनचास चौका एक सौ छियानवे। तो शेषफल हमारे पास क्या बच जाएगा? बोलोगे सर शेषफल हमारे पास बच जाएगा एक, ऑप्शन नंबर चार।
ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौ के वर्ग को 125 के घनमूल से विभाजित किया जाता है तो शेषफल कितना होगा? नौ के वर्ग को 125 के घनमूल से विभाजित किया जा सकता है। घनमूल का मतलब क्या है रे भाई? नौ का वर्ग है नौ गुना नौ, और 125 का घनमूल क्या है? बोलोगे सर पांच है, तो पांच से डिवाइड करोगे, पांच से डिवाइड करोगे नौ नौ में इक्यासी, पांच से डिवाइड करोगे तो शेषफल एक नहीं आएगा, है बताओ। यही सब टाइप का क्वेश्चन पूछेगा और कोनो रॉकेट साइंस वाला क्वेश्चन नहीं पूछेगा। बात हो गया खत्म, ठीक है। number system हो गया है आप, आप सबका खत्म। अगर सेशन आप सबको अच्छा लगा हो भाई साहब, ये number system हो गया आपका खत्म। सबसे पहले आपको क्या करना है, सेशन अगर अच्छा लगा हो तो सबसे पहला काम कीजिए, सबसे पहला काम कीजिए इसको कर दीजिए शेयर, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक ये चीज आना चाहिए। अब कुछ लोग इसको शेयर नहीं करेंगे कि सर उसको भी आ जाएगा, उसको भी आ जाएगा तो उसका नहीं होगा। नहीं, अरे भाई सीट इतना है ना भर नहीं, नहीं पाएगा, सीट इतना है ना कि वो भर नहीं पाएगा, इसलिए पास करना जरूरी है। सरकार को मौका मत दो बोलने का। तो शेयर करो। शेयर कहाँ कहाँ करोगे? अपने अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करोगे। कहाँ कहाँ शेयर करोगे? व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करोगे, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दोगे, ठीक है। जहां जहां जिस जिस टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़े हुए हो उन सभी टेलीग्राम चैनल पर, टेलीग्राम चैनल पर आप इसको क्या करोगे, शेयर कर दोगे। जिस जिस फेसबुक पे हो, सभी बच्चे फेसबुक पे हो ये बात हमें पता है, फेसबुक पे एक बार शेयर कर दोगे, इंस्टाग्राम पे शेयर कर दोगे, व्हाट्सएप स्टेटस में शेयर कर दोगे। तो हर तरह का शेयरिंग हमें आपसे उम्मीद है, क्योंकि हम आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ये कोर्स है। जैसा कि आप सबको पता है कि बिल्कुल इतना इतना फीस लेकर के इतना बड़ा बड़ा कोर्स को लॉन्च किया गया है। हम इन, इन सब चीजों को नहीं करके हम कंप्लीट मैथ आपको यहाँ पर पढ़ा देंगे चार से पांच दिन में। हम थोड़ा देर से आए हैं, लेकिन देर से आए हैं तो बिल्कुल दुरुस्त आए हैं, याद रखना इस चीज को, ठीक है। तो प्लीज आप सबसे हमारा आशा है शेयर कर दोगे, साथ ही वीडियो को क्या करोगे, लाइक कर दोगे। और जो बच्चे अभी इस चैनल पे नए हैं, जो बच्चे इसे पहली बार देख रहे हैं, वो बच्चे क्या करोगे, सब्सक्राइब कर दोगे। वो बच्चे क्या करोगे, वो बच्चे कर दोगे इसको सब्सक्राइब। साथ ही एक घंटी मिलेगा आपको, इस तरह का एक घंटी मिलेगा, बाबा जी का घंटी, इसको क्या करोगे, दबा दोगे। दबा दोगे तो ये आपको नोटिफिकेशन मिलता रह जाएगा, ठीक है। चलिए धन्यवाद, उम्मीद करते हैं कि आप सबको पसंद आया होगा और फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जो कि आपका कोई चैप्टर ही होगा। Okay bye.